चाहे आपका ट्रांसपोर्ट हो, चाहे आपका मैन्युफैक्चरिंग हो, वहाँ पे भी बिजली की जो की, की जो यूज़ है वो बढ़ने वाली है।
खपत, हाँ बिल्कुल।
इलेक्ट्रिक व्हीकल्स सबको पता है, लेकिन अब हम मैन्युफैक्चरिंग में भी धीरे धीरे जहाँ पे हम कोयला जलाते थे उसकी जगह हम electric arc furnaces for example blast furnaces की जगह वो आने वाली है, वहाँ पे और बिजली की ज़रूरत पड़ेगी। और वो बिजली कहाँ से आ रही है? वो अगर कोयले से आ रही तो हम कुछ खास इजाफा नहीं ला रहे हैं परिस्थिति में, लेकिन अगर वो रिन्यूएबल से आ रही है तो फिर उससे काफ़ी फर्क पड़ सकता है। और ये जापान को देखें, चाइना को भी देखें या और, और यूएस को देखें, वहाँ पे क्या हो रहा है, जो जो आपके जो renewables जो आ रहे हैं वहाँ पे, वो कन्वेंशनल पावर को, कोयले के पावर या गैस के पावर को रिप्लेस कर रहे हैं।
हम्म
हमारे यहाँ हम रिप्लेस नहीं कर रहे हैं, हम हम जोड़ रहे हैं, क्योंकि हम डेवलपिंग इकोनॉमी चलते हुए और हम कोयले और गैस और दूसरे सोर्सेज से, फॉसिल फ्यूल सोर्सेज से जो हमारी हमारी जो बिजली आ रही है उसमें भी इजाफा कर रहे हैं, क्योंकि हमारी वो ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
तो
हम्म।
हाँ।
या, यहाँ पे आपके पास दो जो कंपीटिंग ऑब्जेक्टिव्स हो जाते हैं, एक climate change को रोकने के लिए और दूसरी डेवलपमेंट की, उसमें उन दोनों को एक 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 बीच में जूझना पड़ता है। तो तो
ये कैसे ऑपरेट होता है अक्षय? मतलब जैसे सौरभ अपनी फैक्ट्री में मंगवा सकते हैं क्या कहीं और से इलेक्ट्रिसिटी जो कि डिस्कॉम्स के?
हाँ, तो उसमें उसका पूरा एक प्रोटोकॉल है और आपकी आपको एक आप, आप, आपकी जो ऑफ टेक जो है वो एक दर्जे की होनी चाहिए, हर एक आदमी नहीं कर सकता है, तो आप अपने घर में नहीं करवा सकते, लेकिन लेकिन एक दिन होना चाहिए।
अच्छा। हम्म।
जैसे आप अगर इंग्लैंड में देखें, आपको दिन भर जैसे जो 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 आपको ये मार्केटिंग के कॉल्स आते हैं, हमारे यहाँ आते हैं कि इंश्योरेंस ले लीजिए या गुड़गांव रोड पे एक थ्री बी बी एच के ले लीजिए, वहाँ पे आपको आते हैं आप do you want to change your electricity supplier.
हाँ। अरे वाह,
हाँ।
तो और वो क्योंकि वहाँ पे रिटेल आ गया, तो उसमें आपको क्या करना है कि आप पहले कह रहे थे मोनोपोलिस्टिक बिहेवियर ट्रांसमिशन में, वही चीज आपको डिस्ट्रीब्यूशन में भी है, क्योंकि जो तार आपके घर में आ रही है, जैसे टेलीकॉम में भी जब टेलीकॉम लैंडलाइन था तो आपके घर में दस तार नहीं आ रही थी,
ये नहीं बात है। हम्म। हाँ। हम्म।
हम्म।
लेकिन अगर आप रेगुलेशन से कह देते हैं कि आपको जो कहते हैं नॉन डिस्क्रिमिनेटरी एक्सेस देना है उस तार पे, अगर आपने उस पे पैसे लगाए आप उसके लिए फी ले सकते हैं, लेकिन कोई भी सप्लायर आपके पास आ सकता है और आप किसी भी किसी से भी बिजली ले सकते हैं।
तो सौरभ कैसे हैं आप?
बस एकदम बढ़िया प्रणय। ख्याति तुम बताओ कैसी है?
मैं तो ठीक हूँ, पर अ, इस साल की जो गर्मी आई है उसमें आई थिंक सब लोगों ने climate change को तो काफी अच्छी तरह से महसूस कर ही लिया है। और एक हमारा हमेशा टॉपिक ये रहता है, राइट, energy रिलेटेड, कि जैसे climate change एक रियलिटी बनता हुआ नजर आता है लोगों को, तो पर हम हम फिर भी एक ऐसा देश है जिसकी energy रिक्वायरमेंट्स बढ़ने ही वाली है, क्योंकि हमारी पर कैपिटा हर हमारा पर कैपिटा यूजेज फिर भी काफी कम है बाकी देशों की कंपैरिजन में। तो जैसे हम हमारी इकोनॉमी बढ़ेगी, हम उसको ज़्यादा यूज़ करेंगे। तो लेकिन इस चीज़ को हम कैसे टैकल करें, ये ये एक क्वेश्चन रहता है। तो क्यों ना आज इस इस सवाल पे कुछ और नज़र डालते हैं, ऐसे किसी गेस्ट के साथ बात करते हैं जो इस पे कुछ हमें अपने नए विचार और आइडियाज दे पाएं।
बिल्कुल, हाँ, ये बहुत ही बहुत ही ज्वलंत सवाल है और शायद पिछले अगले एक दशक के लिए ज्वलंत ही रहने वाला है। अ, लेकिन इसके ऊपर मैं जब देख रहा था किसने लिखा है, हम लोग किसे बुला सकते हैं, तो एक पेपर ध्यान में आया जो Akshay Jaitly और अजय शाह इन्होंने लिखा था। हम लोग लिंक शेयर करेंगे, जिसमें उन्होंने क्लाइमेट फाइनेंस और इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर दोनों को एक साथ जोड़ के देखा कि किस तरीके से हमारा जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर है वो सबसे प्रधान है अगर हमें बदलना है क्लाइमेट फाइनेंस के दृष्टिकोण से या climate transition के दृष्टिकोण से। तो हम लोगों ने सोचा अक्षय को ही बुलाते हैं पुलियाबाज़ी में और उनसे समझने की कोशिश करते हैं कि ये क्या माजरा है और इसे कैसे समझा जाए। तो बहुत बहुत स्वागत है आपका अक्षय पुलियाबाज़ी में।
बड़ी मेहरबानी आपकी।
तो अक्षय, सबसे पहले तो शुरुआत से शुरू करते हैं, आप इस इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में कैसे दिलचस्पी लेने लगे? क्योंकि बहुत सारी चीजें की हैं आपने, Trilegal को फाउंड किया, काफी चीजें लीगल तौर पे देखी हैं, पॉलिसी इश्यूज देखे हैं, तो ये इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में आपका इंटरेस्ट क्यों जगा? ऐसा कोई बहुत जबरदस्त इंटरेस्टिंग सेक्टर लगा क्या आपको?
वैसे अगर पूछा जाए तो मैं इसमें क्लाइमेट के तरफ से आया। अक्सर लोग क्या क्या, क्या होता है उनके साथ कि वो इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में होते हैं और फिर क्लाइमेट में आते हैं।
हम्म।
लेकिन मैंने अपने बैचलर्स के बाद एक मास्टर्स किया था पब्लिक पॉलिसी में, इंटरनेशनल अफेयर्स में, और उसके बाद वो बाहर किया था। और जब मैं वापस हिंदुस्तान जब मैं आया तो मैंने मेरी पहली जो पहली जो नौकरी थी वो उस ज़माने में जो कहलाता था टाटा energy रिसर्च इंस्टीट्यूट, आज the
टेरी।
हम्म।
the energy and resources institute कहलाता है, उसमें मेरे मेरे को नौकरी मिली।
हम्म।
और वो अगर मैं आपको जिस सन में मेरे को वो नौकरी नौकरी मिली उससे आपको साबित हो जाएगा कि क्यों मेरे मेरी दिलचस्पी क्यों आई इसमें। और वो था नाइनटीन नाइन्टी वन में।
हम्म।
और 1992 में क्या हुआ, रियो कॉन्फ्रेंस हुआ, और जो भी हमारा जो इंटरनेशनल फ्रेमवर्क है climate change के लिए वो उस उस उसी उसी समय स्थापित हुआ। और मैं मुझे डाला गया एक मैं मैं 22-24 साल का था, मुझे डाला गया ग्लोबल वार्मिंग सेंटर में। और उस समय काफ़ी रिसर्च चल रहा था और मैंने पहली बार इन बातों के बारे में मैंने सुना, लोग इसके बारे में बात करते ही नहीं थे। तो वो एक इत्तेफाक की बात थी। दो साल मैंने वहाँ पे काम किया लॉ के पढ़ाई से पहले। उसके बाद मैं मैंने लॉ पढ़ा, मैं लॉ किया, और उसके बाद मुझे पता नहीं था मैं क्या करने वाला हूँ लॉ में भी। मैंने सोचा india आके वापस, उस ज़माने में सीनियर काउंसिल को ज्वाइन करने वाली बात होती थी और आप फिर लिटिगेटर बनने वाले होते थे। लॉ फर्म्स और कॉर्पोरेट प्रैक्टिस, ट्रांजैक्शनल प्रैक्टिस कुछ ज़्यादा हमारे यहाँ ना था और ना लोगों को उसके बारे में पता था। मगर मैं वो लंबी कहानी है, मैं फिर मैं नहीं बताऊंगा इस समय, मगर मैं एक इंग्लिश लॉ फर्म में मैंने मुझे एक नौकरी मिल गई और वहाँ पे उन्होंने मेरे को एक ऐसे डिपार्टमेंट में डाला जिसमें india के पावर प्रोजेक्ट्स पे काफ़ी काम हो रहा था।
हम्म।
तो आ, मैं उसमें मतलब पड़ गया, मेरे को ना कोई चॉइस थी, लेकिन हम वो और अच्छा लग गया। और लोग अक्सर पूछते थे कि आपको ये पैशन थी और आप उसमें घुसे, और मुझे मुझे तो मेरे मेरे तजुर्बे में मेरे को ये महसूस हुआ कि अगर आप आपको ज़रा भी कोई इंटरेस्ट, हल्की भी इंटरेस्ट किसी चीज़ में हो और आप उसमें जूझ के पड़ जाओ तो आप उसमें पैशनेट हो सकते हो।
बिल्कुल। हम्म।
तो और वो वो तरीका पैशनेट होने का मुझे कुछ लोग ऐसे होते हैं जो म्यूजिक के में पैशनेट होते हैं या दूसरी चीज़ों में पैशनेट होते हैं, मेरे को लेकिन ऐसा कोई नहीं मिला जो कहता हूँ मैं न्यूक्लियर energy में सात साल की उम्र से पैशनेट था, तो वो वैसी बात नहीं थी।
<laughs>
मगर जब उसमें पढ़ा तो मुझे एक अच्छी बात जो लगी, और मैं अपने पूरे करियर के बारे में कह सकता हूँ कि अगर आप energy और इंफ्रास्ट्रक्चर में काम कर रहे हैं तो आपको लगता है कि आपके काम के ख़त्म होने के बाद कुछ बन रहा है, कोई कुछ broad sense of the term में कोई डेवलपमेंट वाली बात हो रही है।
हम्म।
और मेरा फैमिली बैकग्राउंड भी वैसे ही था जो जिसमें डेवलपमेंट की बात हमेशा होती थी, पॉलिटिक्स की बात होती थी, देश के उन्नति के बारे में बात होती थी। तो ऐसा लग रहा था कि प्राइवेट सेक्टर में रहते हुए भी आप उसमें कुछ कर रहे हो। तो उस वो वो कहानी थी। जब Trilegal जब शुरू किया तो शुरू में दो चार छः सात लोग थे, जो भी काम मिलता था वो करते थे। लेकिन जब हम थोड़े बड़े हुए, जब थोड़े स्पेशलाइजेशन का जब मौका मिला तो फिर मैंने कहा मैं वापस वहीं पे जा रहा हूँ पावर प्रोजेक्ट्स में। और फिर से एक और एक इत्तेफाक की बात है कि हिंदुस्तान में जो पहला जो विंड फार्म फॉर्मली फाइनेंस हुआ था, पहला प्रोजेक्ट, उसमें मैंने ही उसके कॉन्ट्रैक्ट्स बनाए थे। और उसमें मतलब बिल्कुल खाली पन्ने से मैंने अपने दुनिया भर में दोस्तों को फ़ोन करके पूछा कि आपके पास कोई इसके प्रेसिडेंट्स होंगे, और लोगों ने एक दो चार चीज़ें भेजी और फिर खाली पन्ने में कलम के साथ बैठ के, क्योंकि मेरा दिमाग थोड़ा अलग तौर से चलता है जब मैं कागज कागजी कार्रवाई करूं कंप्यूटर के अलावा, और वो ऑफ कोर्स उसको फिर कंप्यूटर पे ट्रांसलेट किया।
हम्म। हम्म। हाँ,
और वो करीब सत्रह अठारह साल पहले की बात है। तो जो पहला जो विंड फार्म जो बना था फॉर्मली, क्योंकि उससे पहले भी वो बन रहे थे लेकिन वो सिर्फ टैक्स ब्रेक्स के लिए बन रहे थे, तो सचिन तेंदुलकर के पास एक था, माधुरी दीक्षित के पास एक था, तो वो वाले नहीं, लेकिन ये आ, आ, बड़ी कंपनियां जो उसमें फिर आ, शामिल होने लगी, वहां से शुरू हुआ और वो कहानी फिर वहीं से चलती रही।
सही।
इंटरेस्टिंग।
तो ये तो बड़ी दिलचस्प बात है। और अब हम लोग थोड़ा Electricity सेक्टर को समझते हैं और फिर हमारे पास क्लाइमेट फाइनेंस वाले भी सवाल हैं। तो पहले थोड़ा हमारे दर्शकों और श्रोताओं के लिए हम लोग एक बेसलाइन एस्टेब्लिश कर लेते हैं। तो पहले हमें ये बताइए ना कि जो हम लोग सप्लाई चेन कह सकते हैं power sector की, जिसमें हम लोगों ने सुना होगा जनरेशन होती है, ट्रांसमिशन कंपनीज होती है, डिस्कॉम होती है, और डिस्कॉम से तो लोग हमेशा खफा रहते ही है, तो उन्हें पता ही है वो क्या है। तो जेनकोस, ट्रांसकोस, डिस्कोस, ये सप्लाई चेन को थोड़ा समझाइए ना कैसे ऑपरेट करता है ब्रॉडली भारत में।
तो इस इस मुझे लगता है कि इसके लिए आप किसी भी चीज़ के उत्पादन के बारे में सोचिए, वो एक चीज़ को बनाना पड़ता है, उसको फिर बाज़ार में ले जाना पड़ता है और बाज़ार में आपके पास अलग किस्म के सेलर्स होते हैं। कुछ लोग जो होते हैं वो होलसेल सेलर्स होते हैं, कुछ रिटेल सेलर्स होते हैं और कभी-कभी वो होलसेल से होते हुए रिटेल तक पहुंचता है। अब बिजली में बिजली में बिजली में भी ऐसे ही होता है। एक बड़ी जो जो फ़र्क की बात है कि आप इसको बना के किसी एक जगह में आप स्टोर नहीं कर सकते हैं, आपको बनाते ही उसको बाजार ले जाना है और वो कार्रवाई आपको पता होना चाहिए कि मतलब बाजार कैसे ले जाऊंगा मैं और वहाँ पे कौन लेगा मेरे से।
हम्म।
तो जनरेशन वाली बात होगी, उसका उत्पादन करना, तो जनरेशन में, और अगर आप उन्नीस सौ अस्सी और उस उस ज़माने की बात करते हैं तो ये सारा कुछ पब्लिक सेक्टर में ही हुआ करता था।
हम्म।
एक दो private power plants historical reasons के लिए प्राइवेट सेक्टर में थे, एक दो प्राइवेट डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज भी, भी, भी थी, खास करके कलकत्ते में सी ई एस सी। लेकिन उसके अलावा सब कुछ पब्लिक सेक्टर में हुआ करता था और ये energy डिपार्टमेंट्स के अंदर हुआ करता था, जो स्टेट गवर्नमेंट के energy डिपार्टमेंट्स में। जैसे आपको पता होगा जो बिजली का जो का जो विषय है वो कंकरेंट सब्जेक्ट है कॉन्स्टिट्यूशन में।
हम्म।
तो लेकिन इसमें जो जो ठोस जो चीज़ें होती हैं वो सारे स्टेट्स में होती हैं। पॉलिसी और लॉ नेशनल लेवल पे ज़रूर बनता होगा, मगर स्टेट्स में भी पॉलिसी बनती है, लॉज बनते हैं, लेकिन रेगुलेशन और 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 रेगुलेशन की तरफ से, और अगर आप पॉलिटिकल इकोनॉमी की तरफ से सोचिए तो सारे जो इसमें जो मकसद हैं, मामले हैं, वो स्टेट इलेक्शंस में मायने रखते हैं।
हम्म।
नेशनल इलेक्शंस में इतनी बड़ी बात नहीं होती है। सिर्फ नेशनल इलेक्शंस में सिर्फ जो रूलिंग पार्टी होती है वो अक्सर बोलती है कि देखिए वो स्टेट्स में इन लोगों ने, ऑपोजिशन ने कितना ख़राब काम किया, लेकिन बात हमेशा स्टेट्स की हो रही होती है। तो वो सब, ये सब कुछ पब्लिक सेक्टर में हुआ हुआ करता था। नाइनटीन टू थाउजेंड थ्री में जो 2003 में जो Electricity एक्ट जो हमारी आए, उसमें दो तीन चीज़ें हुई।
एक कि इन तीन चीज़ों को जनरेशन, ट्रांसमिशन, डिस्ट्रीब्यूशन को अलग किया गया और या कहा गया कि इसको अलग होना चाहिए।
हम्म।
काम उसको अलग करने के लिए हर स्टेट को अपना अपना करने की ज़रूरत थी और आज तक कुछ स्टेट्स ने पूरी तरह से इसको नहीं किया है।
हम्म।
एक वो, और दूसरी बड़ी चीज़ कि आपको एक इंडिपेंडेंट रेगुलेटर बनाना है हर स्टेट में, और सेंट्रल लेवल पे भी एक रेगुलेटर बनेगा जो इंटर स्टेट पावर इश्यूज को देखेगा। और और ऑफ कोर्स उसके ऊपर एक रेगुलेटरी अपेलेट बॉडी एप्टेल बनाई गई जिसकी अपील सुप्रीम कोर्ट को डायरेक्टली जाती है। जैसे आपने कई सेक्टर्स में देखा ये यही ढांचा आपने वही उन्होंने सिमिलरली उसमें बनाया। तो ये तीन चीज़ें हैं, क्योंकि आपको
और और ये और ये ढांचा इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 के बाद का है मेरे विचार में, राइट?
ये ढांचा इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 के बाद बात का है।
ठीक।
उसमें दो तीन और चीज़ें थी, जैसे किसी और किसी भी और बाजार में अगर आप देखें, बिजली बाजार अगर समझी जाए तो बाजार में और भी चीज़ें होती है। एक तो व्यापार होता है, ट्रेडिंग होती है, रिटेल होता है, फिर एक और चीज़ें होती है, और लोग जो एंसिलरी सर्विसेज, जो सहायक सेवाएं जो होती हैं, वो वो लोग ऑफर करते हैं।
हम्म।
तो इस बिजली के मार्केट में भी ये सारी चीज़ें सोची जा सकती हैं और करी भी जाती हैं। हमारे जैसे हम india में आज तक जो स्टेट का जो हाथ है वो अभी भी बहुत भारी है इस सेक्टर में। जनरेशन काफ़ी हद तक प्राइवेट सेक्टर में चली गई है, ट्रांसमिशन भी काफ़ी हद तक प्राइवेट सेक्टर में जो नया ट्रांसमिशन हो रहा है वो या तो पावर, पावर ग्रिड कर रहा है जो पब्लिक सेक्टर कंपनी है, या ये बिडिंग से होती है और वहाँ पे कई प्राइवेट कंपनीज ट्रांसमिशन में शामिल हैं। लेकिन जो डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो कुछ दो चार महत्वपूर्ण एग्जाम्पल्स के उदाहरणों को छोड़ते हुए वो ज़्यादातर अभी भी पब्लिक सेक्टर या स्टेट ओन्ड है।
हम्म।
तो जो जो आप कह रहे थे जो डिस्कॉम्स को जो गालियां पड़ पड़ती हैं वो ज़्यादातर स्टेट डिस्कॉम स्टेट ओन्ड डिस्कॉम्स को पड़ती हैं। और अगर आप देखें तीन तीन बड़े उदाहरण और एक चौथा जो अभी शुरू हो रहा है, और भी एक दो छोटे और भी हैं जो जो बड़े उदाहरण हैं, एक दिल्ली हुआ, एक बम्बई हुआ और एक कलकत्ता हुआ। तीनों में आपको प्राइवेट डिस्कॉम्स मिलेंगे। और अगर आप देखेंगे कि जो इलेक्ट्रिसिटी जो लॉसेज होती हैं, जो खोया जाता है बिजली इन इस इस सारे प्रोसेस में, वो सबसे कम इन तीन शहरों में है। तो कोई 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 ताल्लुक तो होगा ये प्राइवेट ओनरशिप और और डिस्कॉम परफॉर्मेंस के, के बीच में।
हम्म।
उस आप वो पेपर की बात कर रहे थे, वो एक एक वो ख्याल वो भी था शुरू जिससे हमने वो लिखना शुरू किया था।
तो हम्म।
और इसमें नेशनल ग्रिड बहुत एक इम्पोर्टेंट एक्टर है ना, क्योंकि जैसा आपने कहा, क्योंकि यहाँ वेयर हाउसिंग नहीं कर सकते, ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसको आपको निकालते ही बेचना पड़ता है और फिर आप उसको बैलेंस कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि इधर का जो बिजली है वो इधर ही आनी चाहिए, बिजली तो बिजली है, लेकिन अलग-अलग सोर्सेज के बीच में तो ये इसमें नेशनल ग्रिड, क्योंकि ये एक बड़ी यूनिक चीज है इलेक्ट्रिसिटी की ही सिर्फ, बाकी तो काफी कॉमन चीजें हमने डिस्कस करी जो कि हर सेक्टर से कॉमन है, पर नेशनल ग्रिड जो है वो एक यूनिक फीचर है इलेक्ट्रिसिटी का।
जी। जी।
तो वो आपने बताया पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन तो है, लेकिन नेशनल ग्रिड बहुत ज्यादा, बहुत हद तक एक सरकार ही मैनेज करती है, राइट? तो वो कैसे हो रहा है?
जी।
हम्म।
तो वो पहले तो ये पावर ग्रिड के अंदर ही हो, अंदर ही होता था। अब फिर कुछ साल पहले एक और कंपनी बनाई गई जिसमें वो ग्रिड मैनेजमेंट का जो काम था वो लेके उसमें डाला गया, जिसका नाम है पोसोको। तो पोसोको जो है वो ग्रिड मैनेजमेंट करती है।
अच्छा।
लेकिन आपने जो कहा नेशनल ग्रिड, वो नेशनल ग्रिड सब लोग इस बात पे सहमत नहीं है कि हमारे पास एक है नेशनल ग्रिड।
अच्छा।
हमारे पास कई रीजनल ग्रिड्स हैं जो काफी हद तक कनेक्टेड है, लेकिन शत प्रतिशत कहना कि वो कनेक्टेड है मुश्किल है, क्योंकि ये नहीं कि आप कहीं से भी उत्पादन करके कहीं भी बेच सकते हैं।
हम्म।
मगर आपने एक चीज, एक बात जो कही वो बहुत सही कही, वो है कि जो बिजली जो है वो बिजली है, वो बनाई जाती है और, और वो ग्रिड के अंदर सप्लाई की जाती है। क्या होता है कि वो आप एक इलेक्ट्रॉन डालते हैं ग्रिड के अंदर, इलेक्ट्रॉन सप्लाई करते हैं और कहीं और से कोई और आदमी, कोई और जो, जो आपका जो कस्टमर है वो, वो वहाँ से लेता है, निकालता है, वो वही इलेक्ट्रॉन को नहीं मगर किसी भी इलेक्ट्रॉन को।
हम्म। हम्म।
तो जो इसका बेचना और खरीदने वाली बात होती है वो एक अकाउंटिंग एक्सरसाइज है, एक नेटिंग एक्सरसाइज है। तो उस पूरी चीज को मैनेज करना ग्रिड ऑपरेटर का काम है और पोसोको जो है ग्रिड ऑपरेटर है। मगर आपके पास स्टेट लोड डिस्पैच सेंटर्स हैं, आपके पास रीजनल लोड डिस्पैच सेंटर्स हैं जो देखते हैं कि एक तो, एक तो ये हुआ कि किसने कितना डाला और किस कितना लिया, वो अकाउंटिंग एक्सरसाइज ताकि जो भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस इसमें होने वो ठीक से हो जाएं। लेकिन दूसरी बात यह है कि ग्रिड को बैलेंस करना, ये बहुत जो बहुत ही एक साइंटिफिक और इंजीनियरिंग के तौर से कॉम्प्लिकेटेड जो और कठिन काम किया कहा, कहा जा सकता है। ये सारे जो इसके जो पुर्जे हैं वो state load dispatch centres, regional load dispatch centres और जो सेंट्रल जो ग्रिड, ग्रिड ऑपरेटर है वो सब तालमेल करके उनको करना पड़ता है। ये देख, ये देखने के लिए कि ज़्यादा को, कोई ले नहीं रहा है, ज़्यादा कोई डाल नहीं रहा है, नहीं तो आपका ग्रिड जो है वो कोलैप्स हो सकता है और हुआ भी है।
हम्म।
तो जैसे मुझे याद है 1977 में, <laughs> काफ़ी पुरानी बात है तो मैं अपने उम्र को ज़रा आपको रिवील कर रहा हूँ।
हाँ।
<laughs> मैं एक बार नेशनल ग्रिड एक हफ्ते के लिए डाउन था पूरे दिल्ली में, चाहे आप कहीं भी जाएं आपके पास कहीं कोई भी बिजली नहीं थी। ये मतलब आज के आज के जो मैं तब दस साल का था, तो आज कोई दस साल का बच्चा पाँच मिनट नहीं रह सकता है बिजली के बारे में बाद, मतलब शहर वाले तो खास करके।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ, हाँ, ये सही बात है। लो पर अ, अक्षय और थोड़ा क्लैरिफिकेशन चाहूंगा। एक तो जै, आपने जैसे समझाया हम लोग इसको समझ सकते हैं Electricity का मार्केट किसी लिच्ची का मार्केट या फिर दूध का मार्केट जैसा है, ना कि अ, अ, प्याज के मार्केट जैसा। मतलब हम लोग स्टोर नहीं कर सकते, जो भी जनरेट करना है उसे डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। लेकिन आज की डेट में जैसे बैटरी energy स्टोरेज सिस्टम्स हैं तो उसकी वजह से कुछ फंडामेंटल बदलाव आया है कि नहीं, तो ये एक सवाल है। और दूसरा मुझे बहुत अचरज की बात ये लगी, आपने कहा जैसे जनरेशन, ट्रांसमिशन और डिस्कॉम में मुझे लगता था जो प्राइवेटाइज नहीं होगा वो होगा ट्रांसमिशन, क्योंकि वो एक नेचुरल मोनोपोली है जिसे हम कहते हैं, क्योंकि एक ही लाइन आप लगा सकते हैं ट्रांसपोर्ट करना है तो, तो और ज्यादातर लोग कहेंगे एक ही लाइन अगर लगा सकते हैं तो वो सरकार द्वारा कंट्रोल होनी चाहिए, क्योंकि नहीं तो कोई भी प्राइवेट प्लेयर बंद कर सकता है उसे और आप उसके ऊपर काफी निर्भर हो जाओगे। तो पर आपने कहा कुछ उल्टा हुआ है कि डिस्कॉम्स नहीं हो पा रहे हैं प्राइवेटाइज, लेकिन ट्रांसकोस हो चुके हैं कुछ हद तक। तो ये कैसे हुआ? ये दोनों चीज आप समझेंगे तो हमें मार्केट और बेहतर समझ में आ जाएगा।
वैसे काफ़ी लोग इस पे चर्चा कर कर चुके हैं कि क्या हमने ठीक तौर से जो प्राइवेट सेक्टर को लाए लाए हैं इस क्षेत्र में, वो उसका सीक्वेंस सही रहा कि नहीं। जो हमने सबसे पहले किया वो जनरेशन जनरेशन को हमने हम प्राइवेट में प्राइवेट पार्टिसिपेशन हमने हम लाए। कुछ लोग कहते हैं कि हमको डिस्कॉम्स में पहले करना था क्योंकि जो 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 दिक्कतें हो रही थी, जो फाइनेंशियल स्ट्रेस पूरे सिस्टम में था, वो सारा डिस्कॉम्स की तरफ था।
हम्म,
लेकिन आपके अगर प्रश्न पे वापस हम आते हैं, नेचुरल मोनोपोली किसी भी चीज़ में होने से जो आप, आई मीन, आप तो आप पॉलिसी में काम करते हैं, आपको अच्छी तरह से पता है होगा, उसका मतलब ये नहीं है कि आप वो उसमें प्राइवेट सेक्टर नहीं आ सकता है। उसमें आपको यही देखना है कि एक जो मार्केट फेलियर जो आता है आपको मोनोपोलिस्टिक बिहेवियर से जो आ सकता है, जो कि वो प्राइस किसी चीज़ के दाम को बढ़ाने के लिए क्योंकि आप बढ़ा सकते हैं और कोई आपका कोई कंपेटिटर नहीं है, उसको आपको सिर्फ रेगुलेट करना है।
बिल्कुल।
तो इसमें इसमें क्या होता है कि आप जो इसमें कंपेटिटिव बिडिंग होती है, तो प्राइवेट सेक्टर जो आता है लोग बिड डालते हैं और उसमें जो उसके हिसाब से फिर ये इनके ट्रांसमिशन इनके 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 ट्रांसमिशन बिड्स एक्सेप्ट किए जाते हैं और ट्रांसमिशन का एक टैरिफ होता है जो रेगुलेटर सेट करता है।
हम्म।
तो उस उसमें आपको उसको उस टैरिफ को देखते हुए आपको देखना है कि मैं कितना बिड कितने में मैं मैं कितने की बाजी लगाऊं इस पे जिसके जिस हिसाब से मैं थो, थोड़ा सा पैसा भी बना पाऊं और और इसमें एंटी कम्पिटिटिव भी बात ना हो।
हम्म। और वो बैटरी energy स्टोरेज सिस्टम्स स्वाभा हम्म।
हाँ हाँ तो हम हम अभी तक जो हम कह रहे थे कि ये ऐसी चीज़ है जो स्टोर नहीं हो सकती वो कल तक सही थी।
हम्म।
आज वो जो आज वो जो वो वो परिस्थिति काफ़ी जल्दी बदल रही है।
हम्म।
और जो और इसमें इसमें बैटरी स्टोरेज सिर्फ बैटरी स्टोरेज नहीं कई स्टोरेज के टेक्नोलॉजीज आ रहे हैं। एक बैटरी स्टोरेज हुआ दूसरा पंप स्टोरेज हुआ जो जिसमें आप पानी को एक ऊंचाई पे रख के उसको गिरा के उस जो काइनेटिक energy से आप टर्बाइन चला सकते हैं।
पानी को रख के करते
ये तो ये आपको जो जो अक्सर छोटी नदियों में भी जो जो चक्की चलाते हैं वो भी उसका प्रिंसिपल भी वही है क्योंकि वो ढलान पे आ रहा है पानी। तो वो वो भी एक टेक्नोलॉजी है। हाइड्रोजन एक और टेक्नोलॉजी हाइड्रोजन हाइड्रोजन को भी आप स्टोरेज टेक्नोलॉजी समझ सकते हैं जिसमें अगर आप रिन्यूएबल energy से आप हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर्स में बना रहे हैं तो उस हाइड्रोजन को आप आप स्टोर करके आ, आप इस्तेमाल कर सकते हैं एज ए ईंधन के तौर से।
हम्म।
और फिर आप और फिर फ्यूल सेल्स भी हैं एक और टेक्नोलॉजी है फ्यूल सेल्स की और और भी कई नए टेक्नोलॉजीज की आधुनिक टेक्नोलॉजीज आ रही हैं जैसे कि आप आ, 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 या रे, रेत को या पत्थरों को गर्म करके उस उन, उनमें से आप पाइप निकाल के उन पाइपों में से गर्म हवा से आप बिजली बना सकते हैं।
हम्म।
तो ये ये सारी टेक्नोलॉजीज जो हैं ये अभी आ, हकीकत में आ चुकी हैं हमारे पास। आ, बात यह है कि महंगी है कि नहीं महंगी है और अगर हम इस, इस इसकी जो इसकी जो इसकी कीमत को हम आ, सह सकते हैं कि नहीं सह सकते हैं क्योंकि अभी मगर अगर अगर आप देखेंगे रिन्यूएबल energy में क्या हुआ पिछले पंद्रह बीस सालों में जब मैंने शुरू के पहला जो solar प्रोजेक्ट हम लोगों ने किया था उसमें जो टैरिफ थी वो सत्रह रुपए की टैरिफ थी पर यूनिट।
अच्छा। अरे हाँ।
हम्म।
आज अगर आज अगर तीन रुपए से कम ना हो तो लोग मतलब इनकार कर लेते हैं। तो
हम्म।
वाह।
वो पंद्रह साल में वो और और जो बैटरी स्टोरेज के जो दाम है वो उससे भी जल्दी गिर रहे हैं।
हम्म।
हम्म।
तो उससे कई और चीज़ें मतलब मुमकिन हो जाती हैं जिसके बारे में हम बात कर सकते हैं, लेकिन वो वो जो वो पुरानी बात जो कि बिजली हम स्टोर नहीं कर सकते हैं कि नहीं उसको रख सकते, वो वो अब धीरे धीरे और थोड़ी देर के बाद जल्दी मेरे ख्याल से वो वो पीछे रह जाएगी वो बात।
हम्म। बहुत सही।
तो अ, अक्षय, तो फिर इस ओवरव्यू के बाद हम अपने मेन क्वेश्चन पे आते हैं कि अ, जैसे climate change के हिसाब से हमारे भी भारत के भी बहुत सारे climate change के जु, से जुड़े हुए गोल्स हैं जो उन्होंने हमने कमिट किए हैं हमारी इस सीओ हमारी जो अ, हम climate change कमिटीज में गए हैं उसमें, तो अ, उसके साथ जब हमें चेंज करना है तो हमारा power sector किस त-, क्या उस स्थिति में है कि इस प्रकार से वो अब बदल पाए इस रियलिटी के साथ, और अगर वो नहीं है तो ऐसा क्यों है?
देखिए, वो हो सकता है या ना हो सकता वाली बात नहीं है इतना जितना वो है कि वो कितनी जल्दी हो सकता है और किस कीमत पे हो सकता है और उस वो कितनी इफिशियंसी से हो सकता है। तो वो हो रहा है हमारा जो, अगर आप हमारे energy मिक्स को देखें तो अभी आज की डेट में भी आपको जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी जो कहते हैं, आ, हमारे 40% से ऊपर इंस्टॉल्ड कैपेसिटी आज renewables की है, जो energy transition के लिए बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। लेकिन वो renewables में जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी जो का जो प्लांट लोड फैक्टर होता है, अगर आपका 100 का इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है उसमें सिर्फ आपको टेक्नोलॉजी के, के, के पे निर्भर करते हुए तकरीबन 18-20% से 30% की इफिशियंसी होती है। और तुलना के तौर से अगर आप कोल फायर्ड प्लांट को देखें तो वो 80% से ऊपर होती है उसकी तो इफिशियंसी। तो अगर आपके पास 40% इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है, उसका मतलब ये नहीं है कि उत्पादन भी 40% है। तो वो कई लोग मतलब वो बोलने के लिए अच्छी बात है और अच्छी बात है, हकीकत में भी अच्छी बात है, लेकिन वो जितना हमको अगर वो अगर आप सोच उस उस तरह से आप पूछ रहे हैं ये प्रश्न के कोयले से या जो गैस से जो हम बिजली का उत्पादन करते हैं उसको हटा के renewables बनाने, सिर्फ renewables के लिए क्या ज़रूरत होगा, वो उससे बहुत ज़्यादा हमको कुछ काम करना है।
अच्छा हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
और ये जो, और अगर आप आज अगर देखते हैं जो जो पूरी जो इकोनॉमी में कंजम्पशन सेक्टर्स का इमिशंस जो आते हैं ना, कौन से सेक्टर से आते हैं, सबसे ज़्यादा power sector से आते हैं, करीब इकतीस परसेंट।
हम्म।
हम्म।
और उसके बाद कृषि क्षेत्र से आपको करीब 22 परसेंट आती आता है, ट्रांसपोर्ट से करीब साढ़े आठ परसेंट और उत्पादन क्षेत्र से करीब 20 परसेंट। और
पर Akshay, अ, इससे मतलब इलेक्ट्रिक, जब हम लोग, अ, कृषि की बात कर रहे हैं तो वो भी तो इलेक्ट्रिसिटी यूज कर रहे होंगे, तो उसमें इंक्लूडेड है क्या वो 31% में कि वो अलग से?
नहीं, वो नहीं, वो ये सार, ये मैं इमिशंस के सोर्सेज बता रहा हूँ आपको।
हम्म। हम्म।
तो इन, इस इमिशंस के सोर्सेज में आपको जो power sector का जो की जो कंट्रीब्यूशन है वो सबसे ज़्यादा है तीस परसेंट के के ऊपर।
अच्छा।
तो power sector फिर का जो महत्व है वो बढ़ जाता है।
हम्म। हम्म।
पूरी energy transition की बात करते हैं जब हम जब एक दूसरा जो धीरे धीरे energy transition के वजह से चाहे आपका वातावरण, चाहे आपका ट्रांसपोर्ट हो, चाहे आपका मैन्युफैक्चरिंग हो, वहाँ पे भी बिजली की जो की, की जो यूज है वो बढ़ने वाली है।
हम्म। खपत, हाँ, बिल्कुल।
हम्म।
इलेक्ट्रिक व्हीकल्स सबको पता है, लेकिन अब हम मैन्युफैक्चरिंग में भी धीरे धीरे जहाँ पे हम कोयला जलाते थे उसकी जगह हम electric arc furnaces for example blast furnaces की जगह वो आने वाली है, वहाँ पे और बिजली की ज़रूरत पड़ेगी। और वो बिजली कहाँ से आ रही है? वो अगर कोयले से आ रही तो हम कुछ खास इजाफा नहीं ला रहे हैं परिस्थिति में, लेकिन अगर वो रिन्यूएबल से आ रही है तो फिर उससे काफ़ी फर्क पड़ सकता है। और ये ये जो इस जो अभी इकतीस परसेंट जो इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर से वो बढ़ने ही वाला है, और उसके ऊपर अगर हम आर्थिक विकास करना चाहते हैं तो हमारी जो ग्रोथ रेट है वो भी बढ़ने वाली है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस इस क्षेत्र पे जो हम पे जो बोझ है और इस क्षेत्र का जो कंट्रीब्यूशन है इमिशंस का बढ़ने ही वाला है, तो यहाँ पे हमको इस ज़्यादा फोकस हम कर सकते हैं। और दूसरा दूसरी बात है कि ये एक फॉर्मल सेक्टर है। एग्रीकल्चर मैन्युफैक्चरिंग में बहुत इनफॉर्मल पार्ट्स भी हैं हमारे, इसलिए अगर आपको रेगुलेशन में कोई चेंज लाना है उसका फर्क काफ़ी ज़्यादा पड़ सकता है अगर हम एक रेगुलेटेड और फॉर्मल सेक्टर में करें।
आपने
Akshay, यहाँ पर मतलब आपने बड़ा अच्छा बोला, और हमारा इतना ज्यादा फोकस वो आठ परसेंट पे बहुत ज्यादा रहता है क्योंकि शायद लोगों को दिखता है या वगैरह, और हम इतनी सब्सिडी दे रहे हैं कि ईवी transition होना चाहिए, तो ना ही हेडलाइन या पेपर्स और पता नहीं पैसे का मुझे नहीं मालूम, ये फेम वगैरह की जितनी सब्सिडी देते हैं उतनी हम दे रहे हैं क्या कि रिन्यूएबल बढ़ाने के लिए, मतलब कोई हम कितने पैसे से हमको मिल क्या रहा है, इसका कोई रिलेशनशिप है या लोगों को जो दिख रहा है, जो सामने दिख रहा है उसको कर लिया जाए, ऐसा कुछ आपको लगता है?
देखिए, किसी भी आप क्षेत्र में चले जाएं हमारे देश में, और अगर वो आउटकम की जो मॉनिटरिंग होती है उसमें हम थोड़े से हल्के हैं।
हम्म।
हम्म।
तो अगर आप अगर आप इसमें मुझे इसका उत्तर मुझे पता नहीं क्या है, क्योंकि हमारे पास जो है आंकड़े इसमें अच्छे आते नहीं हैं।
हम्म।
अगर एक जो एसोसिएटेड एरिया है वो आप पीएलआई का ले लीजिए, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव, एक क्षेत्र में जिसमें ये दिया गया है वो है solar पैनल्स के लिए।
बिल्कुल।
हम्म।
और अभी पिछले साल ही रघुराम राजन और उनके कॉलीग्स ने जो पेपर जो निकाला उसमें उन्होंने दिखाया था कि उस टाइम उस समय तक चालीस नौकरियां बनी थी पावर solar पीएलआई के चलते। अब आप पूछ सकते हैं कि वो चालीस नौकरियां कोई फायदा हुआ किसी को? और उसके और, और एक एक तरफ वो रखिए, दूसरा जो हमने जो कस्टम्स ड्यूटी जो लगाई है चाइनीज पैनल्स पे, उससे हमारे पैनल्स महंगे हो गए, हमारे पैनल्स को हम हमारे पैनल ज़्यादा महंगे बनते हैं। पीएलआई उस वजह से था कि हमारे पैनल्स की लाया गया कि हमारे पैनल्स की कीमत कम हो जाएगी, लेकिन अगर आप पूछे तो लोग तो लोग ये कह रहे हैं कि तक, तकरीबन पचास प्रतिशत जो पैनल्स बन रहे हैं india में वो एक्सपोर्ट हो रहे हैं। तो हम हमारी जो energy सिक्योरिटी की जो वो बात थी वो उधर से नहीं नहीं, नहीं फुलफिल हो रही।
हम्म।
तो तो आ, तो ये मगर ये ये एक और उदाहरण ये था कि अगर हमारे पास ठीक आंकड़े ना हो तो हम एक किसी भी पॉलिसी की सक्सेस या फेलियर के बारे में बात नहीं कर सकते ठीक से।
ठीक।
हम्म, हम्म।
नहीं, मैं ये कह रही थी कि अक्षय, आपने तो एक्चुअली अपने पेपर में भी लिखा हुआ है राइट कि हमारी कार्बन इंटेंसिटी जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी की है वो एक्चुअली बढ़ी है पिछले कुछ सालों में। तो बाकी के सारे देश एक्चुअली कोशिश कर रहे हैं कि वो जो अपनी इलेक्ट्रिसिटी बनाए वो कम कार्बन इस्तेमाल करके बनाए, लेकिन हमने उसमें ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं कर पाए हैं। तो अगेन आई थिंक ये शायद हमारे कार हमारे इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर के स्ट्रक्चर के साथ ही शायद जुड़ा सवाल है कि क्यों हम समय के साथ इतना जल्दी चेंज नहीं कर पा रहे हैं और आ, क्या चीज़ें हैं जो आ, हमारे इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर को रिफॉर्म होने से रोक पा रही है। तो इस पे थोड़ा कुछ और बताएंगे क्या?
नहीं, एक आपकी बात सही है, एक तो और उस पर हम वापस आते हैं, लेकिन एक बात याद रखने की ज़रूरत है हमें कि अगर आप यूरोप को देखें या जापान को देखें, चाइना को भी देखें या और, और यूएस को देखें, वहाँ पे क्या हो रहा है, जो जो आपके जो renewables जो आ रहे हैं वहाँ पे वो कन्वेंशनल पावर को, कोयले के पावर या गैस के पावर को रिप्लेस कर रहे हैं।
हमारे यहाँ हम रिप्लेस नहीं कर रहे हैं, हम हम जोड़ रहे हैं, क्योंकि हम डेवलपिंग इकोनॉमी चलते हुए और हम कोयले और गैस और दूसरे सोर्सेज से, फॉसिल फ्यूल सोर्सेज से जो हमारी हमारी जो बिजली आ रही है उसमें भी इजाफा कर रहे हैं, क्योंकि हमारी वो ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
तो
हम्म।
हाँ।
या, यहाँ पे आपके पास दो जो कंपीटिंग ऑब्जेक्टिव्स हो जाते हैं, एक climate change को रोकने के लिए और दूसरी डेवलपमेंट की, उसमें उन दोनों को एक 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 बीच में जूझना पड़ता है। वो एक बात है। लेकिन दूसरी बात आपकी तब भी मायने रखती है कि हम क्यों नहीं कर पा रहे, हम इससे अच्छा कर सकते हैं। और ये मतलब जो हम जो जिस पेपर की आपने तुलना की थी शुरू में, उसमें उसका जो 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 ठोस जो ये मुद्दा जो उसमें ये था वो ये है कि हमारे पूरे सेक्टर में, इस पूरे बिजली के क्षेत्र में प्राइस सिग्नल्स जो हैं वो किसी भी तरफ से नहीं है, ना सप्लाई साइड से ठीक है ना डिमांड साइड से से है। तो अगर अगर हम बेसिक इकोनॉमिक्स में अगर वापस जाते हैं, और ये मुझे जाना पड़ा क्योंकि मैंने कई सालों से इकोनॉमिक्स की पढ़ाई नहीं की थी, तो वो डिमांड और सप्लाई के बीच की बात आ जाती है, इकोनॉमिक्स वन वन ओ वन जिसको कहते हैं कि अगर आपके पास बायर्स और सेलर्स काफ़ी मात्रा में हो, वो बाजार जाएंगे, वो निगोशिएट करेंगे और प्राइसेस फिर एक एफिशिएंट लेवल पे आ जाएंगे। हमारे यहाँ क्या होता है कि हमारी प्राइसेस जो सप्लाई साइड से जो फिक्स होती हैं वो होती हैं कंपेटिटिव बिडिंग के तौर से, और वो ज़्यादातर अब ये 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 बदल रहा है अब, लेकिन ज़्यादातर 20-25 साल के पावर परचेस एग्रीमेंट्स होते थे, कॉन्ट्रैक्ट्स जो जिनमें प्राइस फिक्स्ड हो जाती है, तो वहां से आपको कोई प्राइस सिग्नल्स नहीं आ रहे, वो प्राइस फिक्स्ड है
ये मतलब जनरेशन के लिए आप कह रहे हैं, सप्लाई मतलब।
जनरेशन के लिए।
हम्म, ठीक।
और दूसरी तरफ
हम्म।
जो डिस्कॉम जो पावर बेचता है आपको और हमको, वो वो भी आप फिक्स्ड यूनिट्स फिक्स प्राइस पे बेचता है।
हम्म।
और मगर हमारे यहाँ अलग अलग कंज्यूमर्स के लिए अलग अलग प्राइसेस होते हैं जो फिक्स्ड हैं। लेकिन कुछ लोग, जैसे अगर मैं दिल्ली में रहता हूँ, दिल्ली में हर इंसान को जिसके पास कनेक्शन है 300 यूनिट्स फ्री मिलते हैं, चाहे वो अमीर हो गरीब हो कुछ भी हो।
हम्म।
तो आप और आपके और हमारे कुछ दोस्त भी हैं जो जो अकेले रहते हैं, जो जिनका बिजली का बिल जीरो होता है।
हम्म।
तो जो बंबई में रहते हैं हमारे कॉलीग्स, वो उन, उन लोगों को काफी गाली देते हैं।
<laughs>
बिल्कुल।
तो ए, एक एक वो और और फिर जो डोमेस्टिक कंज्यूमर्स हैं उनके लिए एक रेट होता है जो थोड़ा कम है।
स्वाभाविक है, हाँ। हम्म।
उसके बाद आप कमर्शियल कंज्यूमर्स होते हैं और इंडस्ट्रियल कंज्यूमर्स होते हैं जिनके लिए रेट ज़्यादा हैं। हमने पिछले दो सालों में तमिलनाडु में काफ़ी काम किया है इसमें, और तमिलनाडु में अगर आप देखें, अगर आप और इससे और, और जो जो आपको जिस रेट पे आप खरीदते हो वो जो हमारा जो प्रोग्रेसिव टैक्सेशन जैसे वाली बात होती है उसमें प्रोग्रेसिव टैरिफ भी होती है, तो आपका टैरिफ बढ़ सकता है अगर आप ज़्यादा कंज्यूम करें।
हम्म।
तो उसमें तो अगर आप देखें तमिलनाडु में सारे डिफरेंट अलग अलग किस्म के जो कंज्यूमर्स हैं वो देखते हुए और उनके कंजम्पशन पैटर्न को देखते हुए आप कह सकते हैं कि करीब 25 या 30 अलग अलग टैरिफ्स हैं जो सारे फिक्स्ड हैं।
हम्म।
हम्म।
तो अगर आप किसी भी चीज़ के बारे में सोचें, एक एफिशिएंट फंक्शनिंग मार्केट के बारे में, बाजार के बारे में सोचें, तो उसमें एक प्राइस होना चाहिए।
हम्म।
और हमारे यहाँ बहुत सारे प्राइसेस हैं जो अलग अलग कंज्यूमर्स के लिए अलग अलग हैं। तो आप सोच सकते हैं, अगर आप एक अगर अगर आप एक किसान हैं जिनको तमिलनाडु में हुआ, हुआ या पंजाब में हुआ या कहीं और हुआ, आपको मुफ्त की बिजली मिल रही है शत प्रतिशत, जीरो जीरो पेमेंट से मिल रही है, तो आप क्या, आपको तो ये लालच नहीं होगी कि एक मैं लाइन वहां से अपने घर भी ले जाऊं और मैं एक थोड़ी चक्की भी वहां पे खड़ी कर दूं जिसमें मैं आ, आ, अपने फसल को पीस के आटा बेचूं। उसके लिए ये टैरिफ वैसे नहीं है, लेकिन ऐसे जो लोगों के काम करने के तरीके होते हैं वो जो इंसेंटिव स्ट्रक्चर है वो इसी इसी तौर से बना हुआ है। तो इससे एफिशिएंसी आती है और इस वजह से ये एक बहुत बड़ी वजह है जिससे हमारी जो transition है वो सही स्पीड से नहीं जो आगे बढ़ रही है, रफ्तार से नहीं बढ़ रही।
ये
और इसमें एक बड़ी उल्टी चीज है ना, यूजली जो बल्क बायर होता है उसको चीज सस्ती पड़ती है, हमारे यहाँ उल्टा है, आप ज्यादा लेंगे तो आपको और पैसा देना पड़ेगा, राइट?
बिल्कुल।
जबकि हाँ,
और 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 अगर आप, मुझे याद नहीं, शायद तेलंगाना में हो या किसी और स्टेट में हो, अगर आप आपको 300 यूनिट फ्री मिलते हैं, अगर आपने 301 यूनिट ले 301 यूनिट ले लिए तो आपको 301 यूनिट्स के पैसे देने पड़ेंगे, एक का नहीं।
हम्म हम्म।
हाँ, बिल्कुल।
हम्म।
<laughs> ये तो मतलब काफी अचरज वाली बात है, लेकिन तो मैं थोड़ा समराइज करना चाहता हूँ। एक जैसे कि आपने कहा climate transition के लिए हमारे श्रोता फेमिलियर है लेवरेज पॉइंट से, जब हम लोग कॉम्प्लेक्सिटी वाली बात की थी कि कुछ ऐसी चीजें होती है जिसे जिसमें अगर आप दस प्रतिशत बदलाव लाएंगे तो उसका सिस्टम में चालीस पचास प्रतिशत बदलाव आएगा। तो उस तो climate transition में देखें तो एक लेवरेज पॉइंट जो है वो है हमारा power sector, और power sector के अंदर देखें तो जो लेवरेज पॉइंट है वो है price system. और हम लोगों ने देखा कि इसी price system जैसा आपने समझाया एक सिग्नल होता है, हम लोगों ने एक एपिसोड में डिस्कस भी किया था, हायक ने जैसे कहा है use of knowledge in society की, वो एक सिग्नल होता है जिससे कि आप अपनी डिमांड और सप्लाई को एडजस्ट कर सकते हैं और इससे एफिशिएंट सिस्टम बनता है। लेकिन उस आपने जैसे डिस्क्राइब किया वो तो पूरा टूटा हुआ है और पर कभी बना ही नहीं।
वो कभी बना ही नहीं था।
और अब और इससे काफी दिलचस्प चीजें होती है, जैसे कि पंजाब की बात की थी हम लोगों ने एक एपिसोड में कि किस तरीके से जो वहां पे डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है उसमें भी इसका काफी हाथ रहा है, क्योंकि इंडस्ट्रियल टैरिफ जो है Electricity के वो बहुत बढ़ गए हैं क्योंकि एग्रीकल्चर को वो लोग फ्री में Electricity दे रहे हैं, और उस वजह से काफी इंडस्ट्रीज पंजाब से हिमाचल की ओर शिफ्ट हो गई और एम राजशेखर की एक किताब है डिस्पाइट द स्टेट जिसमें उन्होंने इसका काफी वर्णन भी किया है। तो काफी चीजों में थोड़ा टूटा हुआ है ये सिस्टम। लेकिन Akshay, ये चीज रिफॉर्म करने की कोशिश की गई होगी 2003 में, शायद वो उद्देश्य हुआ होगा, तो क्यों नहीं हो पाई वो चीज?
हाँ, ये तो दूसरी जो बात है जो जो आपके प्रश्न से भी उठ रही है कि जिसके वजह से energy transition मुश्किल हो जाती है, वो ये है कि इस इस सारे जो जो या फ्री पावर जा रहा है या सब्सिडाइज पावर जिसको जा रहा है उसके लिए कोई पैसा दे रहा है, वो मुफ्त,
हाँ।
हम्म।
वो कहीं वो हवा में से नहीं आ रहा है, वो जो जो बिजली
हाँ।
हम्म, बिल्कुल।
हवा में से नहीं आ रही, तो कौन दे रहा है? वो आप और हम टैक्स पेयर दे रहे हैं। और वो क्रॉस सब्सिडी भी होती है, क्योंकि अगर आप आप इंडस्ट्रियल कंज्यूमर आप ज़्यादा दे रहे हैं और कोई कोई आ, बहुत छोटी टैरिफ दे रहा है वो तो आप उसके बीच में क्रॉस सब्सिडी है। जो इस सब्सिडी के पैसे स्टेट गवर्नमेंट से आने होते हैं, डिस्कॉम जो है वो एक ज़्यादातर एक government owned public sector company है।
हाँ।
तो इसमें क्या होता है कि उस सब्सिडी के पैसे स्टेट गवर्नमेंट से डिस्कॉम में आनी होती है।
हम्म।
और अगर आप कहीं किसी भी स्टेट में चले जाएं, अब हाल में थोड़े इस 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 परिस्थिति में थोड़ी बहुत इम्प्रूवमेंट हुई है, लेकिन कई सालों तक कुछ स्टेट्स में ये पैसे पर्याप्त मात्रा में नहीं दिए गए थे, जिस जिस वजह से जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज जो हैं, जो डिस्कॉम्स जो हैं, उनके वो उनकी जो आर्थिक परिस्थिति थी वो बहुत ही ख़राब थी। और तमिलनाडु में जो हमने काम किया है उसमें और लोगों ने, बहुत लोगों ने काम किया है, उसमें तमिलनाडु का जो इसमें डेट है वो करीब दो लाख करोड़ है,
अरे बाप रे, अच्छा, हाँ। हम्म।
जो पूरे देश का लगभग एक तिहाई है डेट, power sector की जो
वाह।
हम्म।
डेट है
ओह,
बाप, हम्म।
लगभग।
हम्म।
ऐसा क्यों कि तमिलनाडु इतना बड़ा आउटलायर क्यों है उस हिसाब से?
क्योंकि बहुत ही उन्होंने तमिलनाडु में जितना एक तरह एक तरफ से वो बहुत ही इफिशिएंट स्टेट है एडमिनिस्ट्रेटिवली, लेकिन अगर आप सब्सिडीज की हिस्ट्री देखें तमिलनाडु में तो सब्सिडीज फ्री पावर है एक, उन लोग वहाँ पे ना सिर्फ फ्री पावर है लेकिन ये और ये और भी स्टेट्स में पंजाब के जैसे, लेकिन एग्रीकल्चरल कनेक्शंस में मीटर तक नहीं है। तो आपको ये भी नहीं पता है कि वहाँ पे कंजम्पशन कितनी हो रही है, क्योंकि लोग सोच लोगों ने मीटर डालने से इनकार लगा लगवाने से इनकार कर दिया, क्योंकि वो सोचते हैं कि पहले पहले मीटर लगाएंगे, उसके बाद वो वो, वो पहला ये स्टेप है, उसके बाद इस पावर के लिए वो पैसे भी लेंगे हमसे।
हम्म।
तो जो जब डिस्कॉम की ये <coughs> परिस्थिति हो जाती है। तो जो लोग और या, ये याद कीजिए कि अब पावर जो का जो उत्पादन है वो ज़्यादातर अब प्राइवेट सेक्टर में चल चले गया है। तो जो पावर जो बेची जाती है तो एक प्राइवेट प्राइवेट आदमी पब्लिकली ओन्ड डिस्कॉम को गवर्नमेंट ओन्ड डिस्कॉम को बेच रहा है जिसके पास कोई पैसे नहीं है।
हाँ।
हम्म।
तो अक्सर क्या होता है वहां पे वो बिल्स बिल्स डिले हो जाते हैं और एक दो महीने के लिए नहीं अट्ठारह अठारह महीने दो दो साल तक डिले हो, हो चुके हैं। और आप बताइए कोई बिजनेस कैसे चला इस इस हिसाब से।
हम्म।
हर स्टेट में ऐसा नहीं है कुछ स्टेट्स ज़्यादा अच्छे हैं गुजरात में ऐसी परिस्थिति नहीं कह, कह, कह जा सकती है। और अगर फिर इसमें इसमें क्या हो रहा है इसके वजह से क्या हो रहा है कि कम कम लोग फिर कुछ स्टेट्स में कम लोग उन उन डिस्कॉम्स को बिजली बेचने के लिए तैयार हैं।
हम्म।
तो अगर आप तमिलनाडु में ही देखें वहाँ पे अगर तमिलनाडु में जितने solar के बिड्स हो रहे हैं वो कम हो रहे हैं। यूपी में भी यूपी में ज़्यादा हो रहे हैं आज क्योंकि यूपी की डिस, डिस्कॉम की परिस्थिति थोड़ी ज़्यादा अच्छी है और ये कई लोग सोच भी नहीं सकते होंगे।
हाँ बिल्कुल अचरज की बात है वैसे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
पर सौरभ, आपको नया चैलेंज चाहिए तो आप एक इलेक्ट्रिसिटी वाला बिजनेस स्टार्ट करो। इसमें
अरे इत, इतना चैलेंज नहीं चाहिए वैसे कुछ बाल बाल नहीं बचे अभी। तुम
नहीं ये मेरे मेरे को अक्सर क्लाइंट्स पूछ पूछते थे कि इस प्रोजेक्ट में आप पैसे लगाओगे तो मैं मैं उस वो बहुत मेरे लिए मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता था क्योंकि मैं हाँ बोलने के लिए कभी तैयार नहीं था।
<laughs>
हाँ, तो लग रहा है मतलब जाबाजी का काम लग रहा है बहुत ही।
<laughs>
हाँ तो
और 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 इस
बिल्कुल। तो आप देख सकते हो ना कि कौन लोग इसमें पैसा लगा रहे हैं, तो वो वैसे ही लोग लगा सकते हैं, सब लोग जानते हैं कौन लोग लगा रहे हैं।
नहीं एक वो और दूसरा आप ये भी देख सकते हैं कि लोगों ने अब एक रैंकिंग कर दी है स्टेट्स की
हम्म,
हम्म।
और तीन स्टेट्स के अब अब तीन कैटेगरी हो गए हैं एक ए बी और सी। ए में आपको मिलेंगे दो सेंट्रल एजेंसीज स्टेट्स में जो पावर प्रोड्यूस होता है वो पावर बिजली के उत्पादन जो होती है वो खरीदते हैं वो है solar energy corporation of India और एनवीवीएन। ये दो और गुजरात कैटेगरी वन में है उसके बाद काफ़ी सारे स्टेट्स कैटेगरी टू में है मगर ज़्यादातर स्टेट्स कैटेगरी थ्री में है। और कैटेगरी थ्री में अगर आपके पास एक पोर्टफोलियो हो जिसमें पच्चीस प्रोजेक्ट्स हों और कुछ उन कैटेगरी थ्री स्टेट्स में हो तो आपके पोर्टफोलियो की वैल्यू कम हो जाती है।
हम्म।
तो
हम्म।
जाहिर है कि लोग उन स्टेट्स में नए प्रोजेक्ट्स खड़े करने से इनकार कर देंगे।
बिल्कुल।
सही।
तो और, और दूसरी बात यह है कि इस इसमें रिफॉर्म की बहुत ज़रूरत है और कई बार कोशिश भी की गई है जो आप कह रहे थे कि you know ये जो हमारी जो 2003 में जो इलेक्ट्रिसिटी एक्ट बनी थी और जो अनबंडलिंग हुई थी ये जनरेशन ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन को जो अलग अलग किया था एक energy डिपार्टमेंट में से वो इसलिए की गई थी क्योंकि वो energy डिपार्टमेंट्स वो उनकी भी परिस्थिति, आर्थिक परिस्थिति बहुत ख़राब थी।
हम्म।
हम्म।
अब लेकिन चार बार हमने फाइनेंशियल रिफॉर्म किया है power sector में स्टेट्स के साथ, राज्यों के साथ, लेकिन क्योंकि price system टूटा हुआ है, उस रिफॉर्म का मतलब ये है कि वही वही प्रॉब्लम्स फिर से आ जाती, वही मुश्किलातें फिर से आ जाती।
हम्म। बिल्कुल हाँ, वही लेवरेज पॉइंट को छुआ नहीं तो बाकी कुछ भी कर लो, उससे ज्यादा
हम्म।
हाँ, वो वो रूट कॉज एनालिसिस जिसको कहते हैं, वो ये ऐसे नहीं कह सकते कि लोगों ने किया नहीं है, सबको पता है, लेकिन वो करना बहुत मुश्किल है क्योंकि जो आ, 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 जो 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 राजनीतिक अर्थव्यवस्था है इसके इसके तौर पॉलिटिकल इकोनॉमी जो इसकी है वो सारा स्टेट्स में है।
फर्क नहीं पड़ेगा। हम्म। हम्म। हाँ, करना मुश्किल है। हम्म।
तो अगर आप आप कैसे जाके कह सकते हैं किसी किसान को कि मैं कल से आपको बिजली के लिए मैं आपसे पैसे लूंगा, तो इसके हमको अगर किसी को अगर आप रिफॉर्म करना चाहते हैं तो आपको ये सोचना है कि इस प्रॉब्लम इस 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 प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक करें,
हम्म। हम्म।
हम्म,
और आपको ये सोचना है कि वो वो आपको जो वो किसान वो आपको नहीं करने देगा, उसके बावजूद आपको आप क्या कर सकते हो। आप ये नहीं सोच सकते हो कि भाई आप ये नहीं कर सोच सकते हो कि मुफ्त में हम बिजली देते रहेंगे, और आप ये भी नहीं सोचते सोच सकते हो कि हम उनको आ, कल से उनसे पैसे ले, लेंगे। तो ये परिस्थिति बहुत ही मुश्किल है और इसमें बहुत ही इनोवेशन की ज़रूरत है आ, इन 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 इस परिस्थिति से निकलने के लिए।
बिल्कुल। नहीं, जैसे हमने बाकी जगहों पे डीबीटी टाइप के काम किए ही है ना कि डायरेक्ट बेनिफिट दो लेकिन चीज को प्राइस कर दो ताकि प्राइस सिग्नल तो आए, और किसान जिसको मदद देनी है उसको पैसे दे दीजिए आप।
बिल्कुल
तो हमेशा आपको, और ये क्रॉस सब्सिडी का सिस्टम तो मुझे ठीक लगता ही नहीं है। सब्सिडी देनी है तो टैक्स से ही जानी चाहिए। ये क्यों है कि एक उपभोक्ता दूसरे उपभोक्ता को सब्सिडाइज कर रहा है, ये तो मार्केट फेलियर करने की बात है, आप जबरदस्ती क्रिएट कर रहे हैं।
बिल्कुल। नहीं नहीं, आप इस
आपको किसी को मदद करनी है तो आप टैक्स से दीजिए।
बिल्कुल, ये मैं आप बिल्कुल सहमत हूँ आपसे। और दूसरी दूसरी चीज़ जो की जा रही है लेकिन ठीक तरह से नहीं की जा, जा रही है और ज़्यादा अच्छी तरह से की जा सकती है, वो अगर आप कृषि को लें,
हम्म।
solar पंप्स की जो बात है, अगर आपको सब्सिडी देनी है, आप एक बार कैपिटल सब्सिडी दी दीजिए solar पंप्स के लिए, और लोगों को और उस किसान को स्टेट सिस्टम से एक बार के लिए रिहा कर दीजिए, और और वो जो बिजली जो वो ले रहे हैं, वो बिजली जो ले रहे हैं वो उस बिजली को भी आप रिहा कर रहे हैं, और उस बिजली को आप ज़्यादा रेट में इंडस्ट्रियल और कमर्शियल कंज्यूमर्स को बेच सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
तो उससे आपको एक तो आपको मुफ्त में नहीं देना पड़ेगा, और दूसरा आपको जो उस बिजली के लिए जो कीमत मिल सकती है वो ज़्यादा, आप ज़्यादा रेट पे भी बेच सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो Akshay, एक कार्बन टैक्स की भी आपने बात की है आपके पेपर में, राइट? तो ये एक सॉल्यूशन हो सकता है और कार्बन टैक्स वैसे भी मतलब अलग-अलग फॉर्म्स में बात हो रही है इस विषय पे, तो आप किस प्रकार के कार्बन टैक्स की कल्पना करते हैं जो आपको लगता है कि ये एक पोटेंशियल सॉल्यूशन हो सकता है इस ये ये बिगड़े हुए price system को सुधारने में?
जी।
हाँ, और टैक्स से तो हम लोग और डर जाते हैं, तो आप आप क्यों बोल रहे हैं कि टैक्स कुछ चीजें सुधार सकता है?
नहीं, सो जो अजय और अजय और मैंने जो आ, सोचा था इसके बारे में, वो हम और जिस जिन टर्म्स में उसको उसकी बात करते हैं, हम कहते हैं एक जीएसटी न्यूट्रल कार्बन टैक्स।
हम्म।
हम्म।
तो आपको आप क्या कर रहे हैं कि आप देख रहे हैं कि वो कार्बन कहाँ पे, कार्बन का उत्पादन कहाँ हो रहा है, आप उस वहां पे टैक्स लगाइए। और ये आप कह रहे थे किस किस्म का कार्बन टैक्स, ये बहुत ही मतलब ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड मुश्किल चीज़ नहीं है। आप पर टन ऑफ कार्बन पे एक प्राइस लगाएंगे। अ, अगर आप एक, मेरे ख्याल से वो 2019 में वॉल स्ट्रीट जर्नल में करीब 50 या 300 इकोनॉमिस्ट ने साथ एक आर्टिकल एक एक लिखी थी, जिसमें उन्होंने उन्होंने कहा था कि कार्बन टैक्स जो है वो सबसे अच्छा पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट है climate change के लिए। तो उसमें कुछ लोगों ने उस कहा कि नहीं, दूसरी चीज़ें सब्सिडी होनी चाहिए, कुछ सब्सिडी वाले और कुछ कार्बन टैक्स वाले, लेकिन थोड़ी बहुत सब्सिडी आपकी हो भी सकती है कुछ सेक्टर्स को आ, आ, कुछ सेक्टर्स को प्रोत्साहित करने के लिए। लेकिन कार्बन टैक्स अगर अगर आप लाएं तो उसमें, और हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप कल से कह दें कि भाई दस परसेंट या पंद्रह परसेंट या बीस परसेंट की कार्बन टैक्स होगी। आप आज अनाउंस कीजिए कि पाँच साल बाद power sector रिफॉर्म करने के बाद, डिस्कॉम्स की परिस्थिति को सुधारने के बाद, तब हम एक कार्बन टैक्स लाएंगे।
हम्म।
और आप कार्बन टैक्स का रेट शुरू में दो परसेंट हो और 20 साल में हम उसको बढ़ा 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 के किसी दर्जे पे लाएंगे जिसमें वो कार्बन की कीमत को रिफ्लेक्ट कर रहा हो।
हम्म।
तो एक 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 बात वो है, मगर मगर ये आप समझ सकते हैं बहुत मुश्किल मुश्किल आइडिया है, उसको लाना भी मुश्किल होगा। लेकिन अब एक हमारे ऊपर एक जो प्रेशर आ गया है वो बाहर से आया है। यूरोप में एक 2026 से कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म के नाम से एक पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट चालू होगी, जिसमें जो क्यों यूरोप में एक आपके पास एक इमिशंस ट्रेडिंग स्कीम है। इमिशंस ट्रेडिंग स्कीम में इमिशंस के लिमिट्स होते हैं और लोग इमिशंस परमिट्स एक दूसरे से खरीदते हैं, उसकी एक प्राइस होती है।
और वो लोग आप, आप और ये कुछ सेक्टर्स में कुछ क्षेत्रों में आ रही है पहले स्टील हुआ एल्यूमिनियम हुआ और दो तीन और जो हमारे लिए मायने रखते हैं क्योंकि हम सीमेंट को हम एक्सपोर्ट तो करते नहीं हैं मगर एल्यूमिनियम और स्टील को लेते हुए तो वहाँ डोमेस्टिक जो यूरोप में स्टील मैन्युफैक्चरर्स हैं वो कहते हैं कि देखिए हमको हम हमको एक कार्बन प्राइस या कार्बन टैक्स हमको देना पड़ रहा है। जो इम्पोर्ट इम्पोर्टेड जो स्टील है उसको नहीं देनी पड़ रही है तो उनको एक कम्पिटिटिव एडवांटेज है तो जो हमारे पास नहीं है। और एक नंबर एक। नंबर दो जो कार्बन प्राइस देने वाले जो स्टील मैन्युफैक्चरर्स हैं यूरोप में वो कहेंगे कि मैं यूरोप में क्यों बनाऊं स्टील मैं जाके भारत में बनाऊंगा और वहां पे बनाऊंगा जहां पे ये मुझे ये पैसे नहीं देने पड़ रहे हैं जहां पे ये मुझे कार्बन की एक प्राइस नहीं देनी पड़ रही कीमत नहीं देनी पड़ रही। तो उस एक तो एक प्रेशर मैन्युफैक्चरर से दूसरा प्रेशर कंज्यूमर से है या सिटीजन से है कह, नागरिकों से है कि कहते हुए कि जो बाहर से स्टील आ रहा है उस उसके ऊपर भी कुछ कीजिए। लेकिन ये ये टैक्स कैसे इस टैक्स के जो आंकड़े हैं वो कैसे कैलकुलेट किए जाते हैं? अगर आपने अपने देश में टैक्स दिया हो और उसको उसकी सर्टिफिकेशन अगर आप आपको और इसके जो डिटेल्स हैं अभी तक नहीं है लेकिन आ जाएंगे तब आपको वो टैक्स वहां पे नहीं देना होगा।
हम्म।
तो अगर वहां पे बॉर्डर पे अगर आपको 20 परसेंट का रेट है और भारत में अगर आपने 10 परसेंट दे दिया हो तो आप बॉर्डर पे 10 परसेंट देंगे। और और भारत की तरफ से भी ये सोचिए कि अगर हमको कार्बन एक टैक्स देना है तो हम यूरोप में क्यों दें? हम india में हम भारत में क्यों ना दें?
हम्म।
क्योंकि वो जो टैक्स है हमारा सरकार इस्तेमाल कर सकता है भारत में हम वो ना करके यूरोपियन यूनियन में।
बिल्कुल।
हम्म।
तो मैं उस थोड़ा और हाँ।
तो ये एक, एक तो ये एक और प्रेशर प्रेशर या प्रोत्साहन है हमारे लिए कार्बन टैक्स के बारे में सोचने के लिए।
तो अ, अ, अक्षय, थोड़ा जियोपॉलिटिक्स के दृष्टिकोण से हम क्यों ना यूरोप को कहें कि आप हमको पैसे दो तब हम लोग ये करेंगे, ये चीज करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल ये हमारे पेपर में ये ये भी ये भी हमने लिखा है कि इन इन चीजों अगर अगर हमारे ऊपर कोई आ, आ, कोई रिक्वायरमेंट्स अगर डाले जाते हैं तो उन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने के लिए क्यों ना जो इंटरनेशनल सिस्टम में कहा जाता है कि कार्बन फाइनेंसिंग होनी चाहिए क्यों ना कुछ उसका हिस्सा इन चीजों के लिए इस्तेमाल किया जाए। तो वो एक डिस्कशन है जो हो नहीं रही है लेकिन मगर होनी चाहिए।
हम्म। बिल्कुल, वो- मुझे लगता है वो भी एक थोड़ा लेवरेज पॉइंट की तरीके से ही है, क्योंकि अक्सर लोग बात करते हैं कि ठीक है थोड़ा फूड सप्लाई चेन बदल देंगे, और पर वो सब छोटी-छोटी चीजें हैं। अगर यूरोप को, यूरोप को जरूरी है कि भारत भी ठीक से ये climate transition करे, तो सबसे बड़ा इंस्ट्रूमेंट तो मुझे लगता है यही होगा, क्लाइमेट फाइनेंस कर पाए, जिससे कि भारत की ट्रेजेक्ट्री आसान हो पाए, और भारत जैसे और कई देश होंगे अफ्रीका में भी वगैरह वगैरह, तो लेकिन उस पर कुछ एक्शन नहीं हो रहा है, ये सब हम छोटी-मोटी चीजें ही कर रहे हैं। आपको नहीं ऐसा लगता?
नहीं नहीं, बिल्कुल लगता है और मुझे अफसोस भी होता है क्योंकि काफ़ी ऐसे आइडियाज़ हैं जो जिनके बारे में सोचा जा सकता है, जो जो विन विन कहते हैं, विन विन हो सकते हैं वो दोनों डेवलप्ड कंट्री के लिए और भारत के लिए और या भारत जैसे देशों के लिए। लेकिन दोनों तरफ में काफ़ी मतलब एक दूसरे पे भरोसा कम है इन मामलों में, और और हमको अच्छा नहीं लगता है। एक तरफ से हमको ये नहीं अच्छा लगता है कि कोई हमको बताए क्या करना चाहिए, और दूसरे तरफ से हमको हमको हम कहते हैं कि हमको मत बताइए क्या करना है और हमको पैसों की ज़रूरत नहीं है, हम भारत हैं, हम एक कोई छोटी मोटी मुल्क नहीं है हमारी।
हम्म। हम्म।
मगर दूसरे तरफ से हम कहते हैं कि इन देशों के कि आप काफ़ी नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से हमारे ऊपर कुछ जिम्मेवारी आती है कि हम उनके पास जाएं, ये एक अच्छा सा प्लान बनाकर जिस पे डिटेल में काम करके, जिसके डिटेल्स हों कि हम ये करेंगे, आप ये कीजिए, अगर हम ये करें तो आप हमें पैसे दीजिए, और उसके उससे हम दोनों का फायदा हो सकता है। ऐसी ऐसे प्रोग्राम्स के बारे में सोचा जा सकता है, लेकिन हो सकता है कि लोग सोच रहे हैं इसके बारे में, लेकिन पब्लिक में इस, अभी तक इसकी खबर नहीं है।
ये इंटरेस्टिंग बात।
हमने अक्षय क्लीन energy की काफी बात कर रहे हैं तो renewables की ज्यादा कर रहे हैं, तो एक renewables में तो एक हमेशा दिक्कत रहती है कि भाई सुबह सूरज आता है या हवा जब चल रही है तो उत्पादन ज्यादा होगा, और उसके लिए हमने डिस्कस भी किया कि आजकल ग्रिड स्टोरेज की लोग बात कर रहे हैं, तो भाई आप ग्रिड स्टोरेज यूज करके कर सकते हैं या बेस लोड मैनेजमेंट की। पर एक क्लीन energy सोर्स है जिसमें ये दिक्कत नहीं है, वो रिन्यूएबल में नहीं आता क्योंकि न्यूक्लियर energy है, लेकिन वो इन सब का काफी बड़ा जवाब है। लेकिन इस सवाल से सब घबराते हैं शायद, और कहीं पर दिखता है कि climate change का एक बहुत आसान, मुझे ऐसा लगता है एज ए इंजीनियर एटलीस्ट, कि एक आसान जवाब है climate change का कि हमको न्यूक्लियर के ऊपर बहुत ज्यादा पैसा खर्च करना चाहिए और अ, काफी जोर शोर से उसका हो सकता है। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या दिक्कत है? क्या सिर्फ लोगों में डर है या पॉलिटिकल विल है कि कहाँ पर गड़बड़ है?
मैं न्यूक्लियर में एक एक सेकंड में वापस आता हूँ, लेकिन अगर आप renewables की बात करें तो स्टोरेज के अलावा, हाइड्रोजन के अलावा दो तीन और चीज़ें हैं जो हम कर सकते हैं और न्यूक्लियर उनमें से एक है।
हम्म।
और वो वो है जैसे ग्रिड मॉडर्नाइजेशन, स्मार्ट ग्रिड्स की बात कर करी जाती है जिसमें बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंसी बढ़ा बढ़ाई जा सकती है, जिससे हमारा जो है कंजम्पशन कम हो सकता है और या जो प्रोपोर्शनेट जो इंक्रीज कंजम्पशन में वो कम हो सकता है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
दूसरा है डिस्ट्रीब्यूटेड energy. अगर आपको हम हमको एक जो प्रॉब्लम जो इंटरमिटेंसी की जो है renewables में कि सूरज दिन को आता है, हवा रात को चलती है, उसके अगर हम अगर इन अगर ये बिजली लोकली प्रोड्यूस की जाए तो फिर हमको ग्रिड में इसको इसकी डालने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा हमारा जो जैसे मैं हम पहले बात कर रहे थे कि डिमांड साइड से आपके पास कोई सिग्नल्स नहीं, कोई डिमांड रिस्पॉन्स इसलिए किसी को करने की ज़रूरत नहीं है। अगर जब आप घर जाते हैं, जो डिस्कॉम जो बिजली जो खरीदता है बाजार से, कुछ तो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स में खरीदता है, कुछ जो बाजार से खरीदता है।
हम्म।
सबसे महंगी बिजली जो होती है वो छः और ग्यारह बजे रात की शाम को होती है।
हम्म।
अग, अगर आप अगर अगर उसका जो इम्पैक्ट हो वो आपके ऊपर पड़े कंज्यूमर पे होते हुए, तब आप उस समय पे कम कम कंज्यूम करेंगे,
हम्म।
हम्म।
लेकिन आपका रेट बदलता नहीं है दिन में।
हम्म।
ठीक।
तो वहां पे जो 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 बचत जो हो सकती है वहां पे, तो अगर अगर ये प्राइस सिग्नल्स दिन में अलग अलग समय पे आए तो आप ऐसा कई चीजें सोच सोची जा सकती हैं। अगर आपको घर पे मिक्सी चलाना हो तो आप अपने मिक्सी पे एक छोटा सा आईओटी डिवाइस डाल देंगे जो दिन में 12 बजे जब सूरज चल रहा हो वह आपका आपका जो डोसा का जो मावा है वो मुफ्त में बन जाएगा।
हम्म।
करेक्ट।
मतलब डोसा का जो पेस्ट होता है, थोड़ा
हम्म।
हाँ, पेस्ट होता है, बिल्कुल, हाँ।
मैंने मैंने मलयालम में बोल दिया उसको मावा।
हाँ, हम्म, हम्म, बिल्कुल,
हाँ, अ,
हाँ, मेरी मेरी माँ केरला की है इसलिए मैंने,
हाँ,
अरे वाह।
मगर तो तो आ, तो वो एक और तो डिमांड कर्व को फ्लैटन करने के लिए वो वो एक और चीज़ है। दूसरी है राउंड द क्लॉक प्रोजेक्ट्स, जिसमें आप solar, विंड और स्टोरेज को कंबाइन करके बना सकते हैं, ये एक और सोल्यूशन है।
हम्म।
और फिर हम आते हैं न्यूक्लियर पे।
हम्म।
न्यूक्लियर के और, और एक ऑफशोर विंड की की बात है, मगर वो वो वो, वो एक दूसरा अभी तक हमारे हमने कुछ देखा नहीं है वहाँ पे ऑफशोर विंड में।
अ, Akshay, आप आप न्यूक्लियर में जाने से पहले मैं एक अपना ऑब्जर्वेशन जोड़ना चाहती हूँ, क्योंकि हम बात कर रहे हैं renewables की और price system की भी।
न्यूक्लियर जी।
तो अ, अ, मेरा जो घर है गु- वो गुजरात में है, तो हमारे पास एक्चुअली एक solar पैनल है रूफिंग। अब उसमें मैं मैं बात कर रही थी मैं घर वालों से जानने के लिए कि वो सिस्टम का क्या फंडा है, तो मुझे उसमें ये समझ में आया कि अ, जो ज- उसमें एक तो नेट आपकी प्राइसिंग जो जितना आप बनाते हो उतना आपके बिल से माइनस हो जाता है, वो एक अच्छी चीज है। लेकिन उसके बाद जो सरप्लस आप बनाते हो ना, वो जिस प्राइस पे आपको मिलता है उस वो प्राइसिंग बहुत कम मिलती है। तो अगर मैं ग्रिड से खरीदती हूँ तो मुझे सात रुपए पर मिनट मिलता है, पर यूनिट मिलता है, जबकि अगर आप ग्रिड पे देते हो वापस तो आपको दो या ढाई रुपए पर यूनिट मिलता है। तो एक तरीके से जहां मुझे समझ में आया कि एक प्रकार का आपका इंसेंटिव अपनी कैपेसिटी, आपके जितना यूजेज है उससे मैं ज्यादा प्रोड्यूस करूं उसका इंसेंटिव बनता ही नहीं है, क्योंकि मेरे पास कोई इंसेंटिव नहीं है कि मैं ज्यादा कैपिटल लगा के एक बड़ा solar पैनल लगाऊं। और दूसरा, जैसे कि आपने बताया कि हमारे यहाँ पे प्राइसिंग कांस्टेंट रहता है, तो देयर इज नो इंसेंटिव कि हम स्टोरेज करें इस चीज को, क्योंकि स्टोरेज मैकेनिज्म्स अभी महंगे हैं, तो ऑन ग्रिड करना काफी आसान है, आपको ऑफ ग्रिड करना महंगा पड़ता है, आपका जो इक्विपमेंट होता है। पर क्योंकि उसके लिए कोई इंसेंटिव ही नहीं है कि हम, या तो अगर ये हो, हो जाए इस प्रकार का डिफरेंशियल प्राइसिंग मैकेनिज्म, तो कंज्यूमर सोच सकता है कि अरे फिर मैं ग्रिड पे चढ़ाने से बेटर है कि मैं ही अपना स्टोरेज करूं, और उसके बाद फिर आपकी स्टोरेज कैपेसिटी की टेक्नोलॉजी भी बेहतर हो सकती है, क्योंकि और उसमें और इनोवेशन हो पाएगा। क्योंकि लेकिन ये सारे डिफरेंशियल प्राइसिंग के मैकेनिज्म्स नहीं है, तो जैसा था वैसा चल रहा है। और ये क्योंकि वो इनिशियल कैपेसिटी भी इसलिए हुई क्योंकि गवर्नमेंट ने कुछ इनिशिएटिव दिया था शुरू में, सो बहुत सारे लोगों ने इस तरह से लगवा लिया है। तो इस, इस प्रकार का ऐसे जैसे इंसेंटिव्स काफी नहीं काम करते हुए ऐसे मुझे नजर आते हैं कि इवन ये हम ज्यादा कर सकते थे लेकिन हम नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास कोई इंसेंटिव नहीं है इसको करने का।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल सही सही बात है आपकी। और मैं, मेरे दोस्तों ने मेरे से ये कई बार सुन सुना हुआ है, लेकिन मैं, मेरा एक बहुत ही बहुत ही सरल सा प्रश्न होता है। अगर मेरे घर पे एक पैनल है और आप मेरे पड़ोसी हो और आप अगर सौ रुपये पर यूनिट मेरे से खरीदने के लिए सहमत हो और मैं एक तार ला सकूं बिना किसी बिना किसी की हत्या की हुई करे हुए एक बिल्कुल सेफ तरह से, तो फिर सरकार को इसमें क्या लेना
हम्म। हम्म।
हम्म।
देना। तो अगर हम अपने power sector को इस तौर से सोचें कि जो ट्रांजैक्शन कोई कोई आदमी दूसरे आदमी से करना चाहता हो, उसमें अगर अगर जब तक कि कोई मार्केट फेलियर ना हो रहा हो, ग्रिड में प्रॉब्लम ना आए, सेफ्टी इश्यूज ना हो, जो जो एसिमेट्रिक इंफॉर्मेशन वाली प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि आपको वो, वो कंपोनेंट्स के, के स्टैंडर्ड्स के बारे में पता ना हो, और अगर उसमें फ्री राइडर इशू को भी आपको डील करना है तो ट्रांसमिशन के लिए आपको कोई प्राइस देना चाहिए। अगर वो सारी इश्यूज अगर आप उनसे अगर आप निपट सकते हो तो किसी भी ट्रांजैक्शन को आपको ना ना कहना चाहिए। लेकिन कई ट्रांजैक्शन है जो नहीं हो सकते हैं आज, ये ये पड़ोसी को आप नहीं बेच सकते।
हम्म।
हाँ, हाँ।
हम्म, हम्म, हम्म,
हम्म।
तो अगर आ, आपके आपके उदाहरण में अगर आप पड़ोसी को बेच सकते तो वो ग्रिड से नहीं मिल रहा है तो किसी और से मिल रहा है, लेकिन वो भी आपके पास वो सा, साधन नहीं है।
हम्म। आप न्यूक्लियर के बारे में कह रहे थे Akshay.
हाँ, तो न्यूक्लियर न्यूक्लियर में कई मैं मैं आपसे एक एक लेवल पे तो आपसे मैं बिल्कुल सहमत हूँ कि न्यूक्लियर में बहुत पॉसिबिलिटीज हैं।
हम्म।
हम्म।
जो दिक्कतें हैं वो कई हैं। एक तो पब्लिक परसेप्शन में न्यूक्लियर की सेफ्टी के इशू, ये नहीं कि हर एक हर एक नागरिक इसके बारे में सोच रहा है, लेकिन जो सिटीजन्स ग्रुप्स हैं इसके बारे में ज़रूर सोचते हैं, नंबर एक। और ये ऐसी बात नहीं है कि इसमें कोई वेस्ट डिस्पोजल वाली बात कोई काफी भारी बात है, नहीं नहीं उतनी बड़ी नहीं है, लेकिन उसके बारे में सोचना जरूरी है, नंबर एक।
वो तो वो तो बड़ी बात नहीं है, हाँ, पर उतनी बड़ी नहीं है। हम्म।
नंबर दो, जो आ, आज के डेट में जो आपका जो यूनिट प्राइस जो आएगा एक nuclear power प्लांट से, उस बहुत महंगा रहेगा, करीब दस बारह रुपए का रहेगा, क्योंकि क्योंकि जो उन, उनकी इकोनॉमिक्स ही ऐसी है।
अच्छा। हम्म। ठीक।
तीसरा, एक nuclear power प्लांट को बनाने के लिए आपको आठ से दस साल लगेंगे, तो जो solar जो आपका है आठ से दस महीने में बन जाता है, तो तो वो एक और दिक्कत है।
हम्म। ठीक।
आ, चौथी दिक्कत ये है कि आज आपको पब्लिक प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट को छोड़िए, लेकिन प्राइवेट सेक्टर ऑपरेशन भी नहीं अलाउड है। तो आपके सारे जो प्लांट्स हैं वो सारे nuclear power corporation of India manage कर रही है।
हम्म। सब सरकारी हैं।
तो कुछ मैंने बातें सुनी कि इनको बद, लोग बदलने इसको बदलने वाले, लेकिन ये अब अभी तक हुआ नहीं है। और उसमें सबसे बड़ी सबसे जो बड़ा मुद्दा है वो किसी अगर प्राइवेट प्लांट प्राइवेटली ओन्ड अगर कोई प्लांट हो तो आप फ्यूल साइकिल को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे, ताकि क्योंकि उस पर हमेशा जो है सरकार की की नज़रें रहनी चाहिए। आपको और मुझे भी ये यही हमारी भी इच्छा यही होगी।
ऑफ कोर्स। बिल्कुल।
तो उसके लिए एक सिस्टम बना के बनाने की ज़रूरत होगी जो इतना मुश्किल नहीं है।
हम्म।
जैसे कि जो मैं उदाहरण देता हूँ वो हमारे पास चेन्नई में और बम्बई में हमारे टेलीकॉम गेटवेज हैं, वहाँ पे आपकी प्राइवेटली ओन्ड गेटवेज हैं, लेकिन वहाँ पे सिक्योरिटी जो है वो वो स्टेट सिक्योरिटी है, क्योंकि वो हमारे स्ट्रेटेजिक रिसोर्सेज। तो उस उसी उस अगर उस तरह से हम सोचें तो ये वो किया जा सकता है। लेकिन अब <clears throat> पिछले दो तीन सालों में ही और जो आ, सुनने में जो आया है वो चीन में इसका इसका काफ़ी मतलब आ, अगले दो तीन सालों में हम काफ़ी देखने वाले हैं, वो है जो कहते हैं स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स, एस एम आर्स।
हम्म।
तो ये जो एस एम आर्स हैं वो बहुत छोटे पैमाने पे रिएक्टर्स हैं।
हम्म।
तो अगर आपका अगर आप उदाहरण से लीजिए, आपका पास एक आपके पास एक आयरन स्टील प्लांट है, स्टील प्लांट में आप एक स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर लगा सकते हैं जो, और ये आप अपने सेल्फ कंजम्पशन के लिए कर रहे हैं, आप बेच नहीं रहे हैं मार्केट में, तो आप जो पावर टैरिफ वाली बात हो जाती है कि महंगा होगा, वो वाली बात इतनी नहीं रहती। और स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स एस एम आर्स में जो आपका जो यूनिट कॉस्ट होगा वो थोड़ा कम होगा, क्योंकि उतने उतना टाइम और और टाइम टाइम का भी कॉस्ट होता है।
सेफ्टी वगैरह उतना नहीं है और वगैरह भी।
अगर दस साल नहीं लगेंगे बनाने के लिए तो आपको कैप आपका फाइनेंसिंग कॉस्ट वो सब कुछ का कम हो जाएगा।
हम्म। और, और मुझ, और मुझे लगता है, हाँ, और इसमें भी मुझे एक चीज लगती है जो कि जैसा आपने फोटो की बात की थी, सत्रह रुपए से तीन रुपए में आया स्केल की वजह से।
तो और उसमें भी आप उसमें भी आप
एसएमआर भी तो वॉल्यूम में प्रोड्यूस होगा तो वो कम ही होगा ना ओवर टाइम।
और सुनने में आया कि चाइना में अगले साल से हमको बड़े पैमाने में एस एम आर्स की दिखने वाले हैं, प्रोडक्शन है और डिप्लॉयमेंट भी होगी।
प्रोडक्शन। वाह।
पर Akshay, जैसे आप, आप शायद फ्रांस में भी रह चुके हैं ना, तो फ्रांस में तो लोग वैसे भी जबरदस्त प्रोटेस्ट करते हैं, लेकिन फ्रांस में इतनी ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी, अ, न्यूक्लियर से जनरेट होती है, तो वहां भी लोग अपोज कर रहे होंगे, लेकिन वहां कैसे हो गया?
नहीं, वहाँ पे मुझे उसकी हिस्ट्री इतनी याद नहीं है, पत, कभी पता नहीं थी, लेकिन वो आ, उनके जो न्यूक्लियर प्लांट्स हैं वो पुराने हैं, काफ़ी
हम्म।
हम्म।
पुराने हैं और काफ़ी मगर और और लेकिन और और कुछ जो हैं वो अभी अब ये मकसद ये ये मसला फिर से उठ के आएगा क्योंकि कुछ जो है इतने पुराने हो चुके हैं कि उनको अब रिप्लेस करने की ज़रूरत होगी।
हम्म।
तो तब लोग क्या कहेंगे वो देखी जाएगी।
हम्म।
और दूसरा बात है दूसरी बात यह है कि पूरा पूरे ये अंतरराष्ट्रीय जो बहस में न्यूक्लियर को कुछ लोग काफ़ी कुछ लोग रिन्यूएबल नहीं मानते हैं।
अच्छा।
हम्म।
तो जो उसके जो दूसरे बेनिफिट्स हैं जो आपको फाइनेंसिंग जो मिलती है renewables के लिए और वो सब, वो शायद हर एक कोई लेंडर आपको देने के लिए तैयार नहीं हो।
हम्म, हम्म।
हम्म।
और जो मेरे हिसाब से जो गलत बात है क्योंकि न्यूक्लियर के, के जो डेंजर्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा एग्जैजरेटेड हैं। और अगर इसकी इसकी हिस्ट्री काफ़ी काफ़ी रोमांचक और दिल, दिलचस्प है। अगर आप देखें कि जो थ्री माइल आइलैंड पे जो डिजास्टर जो हुआ था जिसमें कोई नहीं मरा, वो जो वो जब हुआ था वो उसी उसी टाइम एक एक पिक्चर निकली थी चाइना चाइना सिंड्रोम जो न्यूक्लियर डिजास्टर के बारे में थे थी।
हम्म।
तो लोगों के दिमाग में जो उस फिल्म में हुआ था उन्होंने वो डिजास्टर से से रिलेट किया, जिसकी वजह से जिसकी वजह से काफी कुछ काफी कुछ पब्लिक परसेप्शन में जो न्यूक्लियर के खिलाफ ख्यालें आई हैं उसके वजह से। तो इस पे आपको काफी कुछ पढ़ने को भी मिल जाएगा, ये काफी
हम्म।
हम्म।
दिलचस्प बात
हाँ, तो न्यूक्लियर से सौतेला व्यवहार चलता रहेगा शायद, वो बदलना मुश्किल है। अ, लेकिन
हाँ, मगर मैं मैं थोड़ा इस इस, इस मैं ऑप्टिमिस्टिक हूँ इस पे।
हाँ, ठीक है।
अच्छा, नाइस।
तो आ-, आगे बढ़ते हैं। वैसे, अ, Akshay, जैसे आप, अ, ने कहा इस पेपर में भी कि, अ, आगे बढ़ने के लिए पूर्ण निजीकरण चाहिए इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में, तो ऐसा क्यों, क्यों, अ, एक जैसे क्योंकि लोगों को डर रहता है, तो क्यों ऐसा नहीं हो सकता कि एक डिस्कॉम गवर्नमेंट ओन्ड हो और उसके साथ प्राइवेटाइज्ड, अ, प्लेयर्स भी हों? उससे क्या स्थिति बेहतर होगी, क्या जल्दी हो पाएगा पॉलिटिकल इकोनॉमी के दृष्टिकोण से?
नहीं, बिल्कुल जो जो हमने उस पेपर में लिखा है वो क्या है, सबसे अच्छी जो परिस्थिति क्या होगी वो कंप्लीट प्राइवेटाइजेशन की होगी हमारे हिसाब से।
हम्म।
आ, लेकिन पॉलिटिकल इकोनॉमी के वजह से और आ, और कई वजहों से अगर आ, प्राइवेट डिस्कॉम्स और पब्लिक डिस्कॉम साथ साथ अगर हों तो उसमें कोई फिलोसॉफिकल लेवल पे कोई दिक्कत नहीं है। यही है कि अभी जो है डिस्कॉम जो है उस डिस्कॉम के साथ कोई कंपटीशन नहीं है तो वो जो है जैसे कर रहे हैं वो करते आ रहे हैं।
हम्म।
और बम्बई में अगर आप देखिए जो प्राइवेट डिस्कॉम्स जो आए हैं वो वो काफ़ी मतलब उन्होंने इफिशियंसी लाई है।
हम्म।
तो और अगर आप आंकड़े देखें जो एक डैशबोर्ड है पावर मिनिस्ट्री का जिस पे आप लॉसेस देख सकते हैं हर डिस्कॉम का और हर स्टेट्स और हर स्टेट का भी उसमें आप आपको आप देखेंगे कि जो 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 निजी जो प्राइवेट डिस्कॉम्स हैं वो ज़्यादा एफिशिएंट हैं। तो तो हाँ अगर आप थ्योरी में कहें तो ज़रूर प्राइवेट और पब्लिक साथ साथ जी सकते हैं लेकिन वो कहने की बात है कि अगर आज तक नहीं कर पाए तो फिर कल क्यों करने लग जाएँगे?
हम्म।
हो सकता है कि अगर वो सोचें कि उनकी नौकरियाँ चले जाएँ तो वो कर ले लेकिन
मुश्किल है।
मुश्किल है क्यों?
हाँ, हाँ, लेकिन बीएसएनएल टाइप कर सकते हैं ना कि मतलब ठीक है वो होगा पर धीरे धीरे श्रिंकिंग रोल होता जाएगा, जैसे टेलीकॉम में हुआ, बीएसएनएल को जिंदा रखा हुआ है।
वो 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 किसी तौर से वो हकीकत में हो रहा है क्योंकि कई जो आपके जो इंडस्ट्रियल जो कंज्यूमर्स हैं वो प्राइवेट पावर परचेस एग्रीमेंट्स कर रहे हैं प्राइवेट सप्लायर से जो हमारा जो रेगुलेटरी सिस्टम है जो उसको उसकी इजाज़त है करने के लिए परमिशन चाहिए होता है जिसको ओपन एक्सेस के के इस्तेमाल से वो हो रहा है।
हम्म।
और अगर मैं आपको एक उदाहरण के तौर से दूं अभी मेरे को कितना कितने प्रतिशत ये जो हम कहते हैं थर्ड पार्टी या कॉर्पोरेट पीपीएस कितनी प्रतिशत है उसको मैं नहीं आपको बता पाऊँगा। लेकिन हमारे एक क्लाइंट है जिन्होंने तीन प्लेटफॉर्म्स खड़े किए हैं। पहले प्लेटफॉर्म में उनका हंड्रेड परसेंट डिस्कॉम सेल था दूसरे प्लेटफॉर्म में हंड्रेड परसेंट डिस्कॉम सेल था थर्ड तीसरे प्लेटफॉर्म में तीस प्रतिशत उनका कॉर्पोरेट प्राइवेट सेल्स है। तो और ये सेल्स ये डिस्कॉम के ये ये कौन से कस्टमर्स हैं?
हम्म।
ये वो कस्टमर्स हैं जो सबसे ऊँचा टैरिफ देते हैं।
हम्म।
हम्म। हम्म।
उसका मतलब ये है कि जो डिस्कॉम की जो आर्थिक परिस्थिति है आज वो वो और भी खराब होने वाली है क्योंकि उसके उनके सबसे अच्छे कस्टमर्स सिस्टम
भाग रहे हैं।
हाँ।
सिस्टम से भाग रहे हैं।
<laughs> पर
हम्म।
तो तो
ये कैसे ऑपरेट होता है अक्षय? मतलब जैसे सौरभ अपनी फैक्ट्री में मंगवा सकते हैं क्या कहीं और से इलेक्ट्रिसिटी जो कि डिस्कॉम्स के?
हाँ तो उसमें उसका पूरा एक प्रोटोकॉल है और आपकी आपको एक आप, आप आपकी जो ऑफ टेक जो है वो एक दर्जे की होनी चाहिए हर एक आदमी नहीं कर सकता है तो आप अपने घर में नहीं करवा सकते लेकिन लेकिन एक दिन होना चाहिए।
अच्छा। हम्म।
जैसे आप अगर इंग्लैंड में देखें आपको दिन भर जैसे जो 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 आपको ये मार्केटिंग के कॉल्स आते हैं, हमारे यहाँ आते हैं कि इंश्योरेंस ले लीजिए या गुड़गांव रोड पे एक थ्री बी बी एच के ले लीजिए, वहाँ पे आपको आते हैं आप do you want to change your electricity supplier.
हाँ। अरे वाह,
हाँ।
तो और वो क्योंकि वहाँ पे रिटेल आ गया, तो उसमें आपको क्या करना है कि आप पहले कह रहे थे मोनोपोलिस्टिक बिहेवियर ट्रांसमिशन में, वही चीज आपको डिस्ट्रीब्यूशन में भी है, क्योंकि जो तार आपके घर में आ रही है, जैसे टेलीकॉम में भी, जब टेलीकॉम लैंडलाइन था तो आपके घर में दस तार नहीं आ रही थी,
ये नहीं बात है। हम्म। हाँ। हम्म।
हम्म।
लेकिन अगर आप रेगुलेशन से कह देते हैं कि आपको जो कहते हैं नॉन डिस्क्रिमिनेटरी एक्सेस देना है उस तार पे, अगर आपने उस पे पैसे लगाए आप उसके लिए फी ले सकते हैं, लेकिन कोई भी सप्लायर आपके पास आ सकता है और आप किसी भी किसी से भी बिजली ले सकते हैं। तो आप एक दिन ये सोच सकते हैं कि आपके घर में एक एक स्मार्ट मीटर होगा जिस जिसमें सारे प्राइस सिग्नल्स आ रहे होंगे अलग अलग सप्लायर से, और आपके पास एक एल्गोरिदमिकली बेस्ड स्विचर होगा जिसमें वो स्विच करते रहेगा जहाँ से उसको सस्ती बिजली मिल रही है।
वाह।
वो आप सोच सकते हैं, ऐसे वो बात बहुत दूर वाली बात नहीं है।
हम्म।
और अगर आप देखें तो जो जो हाई वॉल्यूम जो स्टॉक ट्रेडिंग होती है वो ऐसी होती है।
बिल्कुल। करेक्ट करेक्ट। आप जहाँ पे आपको मिल रहा होता है थोड़ा, जैसे प्रोग्रामेटिक बाइंग ऑफ एड्स होता है, उस तरह से भी तो होता है कि इतना पैसा मैं फेसबुक से खरीद रहा हूँ, इतना पैसा मैं गूगल एड से खरीद रहा हूँ, तो प्रोग्रामेटिक बाइंग ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी कर सकते हैं।
बिल्कुल।
बहुत बढ़िया।
और, और जो हम ये कह रहे थे जो प्राइवेट पीपीएस जो जो हो रही हैं, ये बहुत प्रेशर आ रहा है कंज्यूमर से। आप गूगल को ले लीजिए, गूगल गूगल को एक इंटरनेशनल लेवल पे उनका एक पॉलिसी है कि हमारी सारी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन रिन्यूएबल से होगी, और वो बहुत बड़ा कंज्यूमर है, डेटा सेंटर्स बहुत बिजली लेते हैं।
बिल्कुल।
आय उदाहरण के हिसाब से अगर आप आयरलैंड में देखें तो वहाँ पे तीस प्रतिशत जो बिजली कंजम्पशन होती है वो डेटा सेंटर से होती है, क्योंकि आयरलैंड आईटी का एक काफ़ी बड़ा गढ़ है।
हम्म। अब हम्म।
तो ये प्रेशर आता रहेगा, और जो जो आप कह रहे थे बीएसएनएल वाली बात वो होती रहेगी, लेकिन वो अच्छी बात नहीं है, क्योंकि वो जो वहाँ पे आपको जो ये पॉलिसी का ऑब्जेक्टिव है प्राइवेट पार्टिसिपेशन को लाने के लिए, उसका सबसे खराब तरीका ये है।
हाँ, ये बात है।
हम्म।
तो उस क्योंकि आपको अगर आप उसको प्राइवेटाइज करेंगे उसके लिए आपको कुछ पैसे मिलेंगे, यहाँ पे आपको कुछ पैसे नहीं मिल रहे हैं, और आप मतलब धीरे धीरे मतलब डेथ बाय थाउजेंड कट्स जो कहते हैं उससे इनको मार रहे हैं।
ठीक। हम्म।
हाँ, अक्षय, आपने भी रिसेंटली और एक आर्टिकल भी लिखा था जिसमें आपने बताया था कि जिस तरह से हमारी मिनिस्ट्रीज ऑर्गेनाइज्ड है वो भी आ, सही नहीं है, कि अगर हमें एक्चुअली climate transition करना है, energy सिक्योरिटी मेंटेन करनी है, तो हमारी ये सारी मिनिस्ट्रीज इस तरह से ऑर्गेनाइज होनी चाहिए कि वो बेहतर बेटर काम करे, बेहतर तरीके से काम कर सके एक दूसरे के साथ। तो उस पर थोड़ा और बताएंगे कि किस तरह से आपको लगता है कि ये बेटर, इसका ऑर्गेनाइजेशन किस तरह से हो सकता है।
नहीं, हाँ, जैसे आपने जैसे आपने पहले कहा कि मेरा थोड़ा सा फ्रांस से ताल्लुक है, और अगर फ्रांस में देखेंगे तो वहाँ पे एक ministry of the energy transition है वहाँ पे। तो उससे मेरे को ये आइडिया आया कि उन्होंने क्या, वो उन्होंने energy transition को इस दर्जे पे रखा है कि एक मिनिस्ट्री उसी उसी के लिए डेडिकेटेड है। और हम भी कह सकते हैं कि हमारे पास एक ministry of environment forest and climate change है, लेकिन हमारे आ, आ, हमारे सिस्टम में आ, अगर आप यूनियन गवर्नमेंट में देखें तो हर एक आदमी पहचानता है कि अलग अलग मिनिस्ट्रीज की अलग अलग पावर होती है।
बहुत खूब।
और मैं बिजली वाले पावर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सत्ते वाले पावर की बात कर रहा हूँ। तो जो अगर आप इसकी अगर रैंकिंग करें तो ministry of environment forest and climate change इस रैंकिंग में बहुत ऊंची नहीं है। और मैं uh, किसी को मतलब बुरा नहीं फील करने के लिए बोल रहा हूँ, लेकिन ये हकीकत है।
हम्म। हम्म।
uh, कोयला मिनिस्ट्री जो है वो वो थोड़ी ऊपरी दर्ज पर है। अगर आप ministry of petroleum and national natural resources ले लीजिए, वो भी नेचुरल गैस लीजिए, वो भी ऊपर है। पावर मिनिस्ट्री ऊपर है। और पावर मिनिस्ट्री और एक हमारे पास एक पावर मिनिस्ट्री है और एक ministry of new and renewable energy है। आ, आज बाय कोइंसिडेंस वो उनके मिनिस्टर एक ही हैं, लेकिन उसके मिनिस्टर अलग हो सकते हैं। और अगर आप अगर आप मेरे से पूछें कि पावर मिनिस्ट्री के मिनिस्टर को क्या करना चाहिए, उनको पावर की उत्पादन बढ़ानी चाहिए जिस भी तरह से वो, वो, वो कर सकते हैं। और वो है कोयला। हमारे पास कोयला सस्ता है, हमारे यहाँ कोयला है, वो सस्ता है और उसका पावर भी सस्ता है। वो अलग बात है कि आज आज के डेट को में आपको कोयले के नए पावर प्लांट बनाने के लिए पैसे के सोर्सेज बहुत कम है, लोग पैसे देने के लिए तैयार नहीं है, मगर वो अलग अलग मुद्दा है। यहाँ पे तो तो उस हिसाब से अगर आप अलग अलग मिनिस्ट्रीज में ये बात हो रही है और या अलग अलग मिनिस्ट्रीज जो कोई जिस जिनमें जिस जिसकी कोई ताल्लुक है climate change से, वो अलग अलग चीजें कर रहे हैं, उनके अलग अलग प्रायोरिटीज हैं, तो आपको जो ऑप्टिमम सोल्यूशन जो मिलेगा वो नहीं होने वाला है। तो उसके लिए कई तरीके, एक तो आप मिनिस्ट्री बना सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ तो मिनिस्ट्रीज बढ़ रही हैं, वो घट नहीं रही हैं, इसलिए वो, वो उस पर हमने ज़्यादा टाइम नहीं रखा।
हम्म।
लेकिन ज़्यादा अच्छे कोऑर्डिनेशन की ज़रूर एक ज़रूरत है। और एक आइडिया जो सोचा जा सकता है कि हमने ये दूसरे एरियाज में किया, अगर आप नेशनल एक मिशन बनाते हैं या एक जैसे जॉन केरी थे, अब वो जॉन पोडेस्टा हैं, क्लाइमेट जार, जो जिन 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 जो पीएमओ के अंदर शायद बैठ इक्विवेलेंट बैठ बैठ सकते हैं, वो उनको जो उनको जो पावर सफिशिएंटली दिया जाए कि वो अलग अलग मिनिस्ट्रीज के साथ बैठ के एटलीस्ट रेगुलर मीटिंग्स कर लें ताकि लोगों लोग एक दूसरे की बात सुने। मुझे नहीं लगता है कि ये ये आज हो रहा है। और अगर आप इस वजह से हम अक्सर हमारे जो अगर हम देखते हैं हम अंतर्राष्ट्रीय जो मुद्दों पे जब बात कर रहे हैं तो करते हैं तो अलग मिनिस्ट्री थोड़ी उनकी बात थोड़ी अलग अलग होती है। तो तो ये कोऑर्डिनेशन वाली बात है। कोऑर्डिनेशन के कई अलग अलग राहें हैं और ये आर्ट ऑफ द पॉसिबल वाली बात हो जाती जाती है कि हम क्या कर सकते हैं इसके बारे में। तो वो आइडिया वो मुद्दा वो उस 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 आर्टिकल को लिखने के लिए का, का मकसद ये था कि लोग थोड़ा सेंसिटाइज हों कि इसके लिए हमको एक कोऑर्डिनेटेड थिंकिंग की ज़रूरत है, नहीं तो हमारे जो जो आउटकम्स होंगे वो एफिशिएंट नहीं होंगे।
हाँ और मुझे अ, अक्षय, जब मैं वो आर्टिकल पढ़ रहा था मुझे ये भी लगा जैसे हमारी एक कैबिनेट कमेटी ऑफ सिक्योरिटी होती है, उसमें ये भी एक सिक्योरिटी का ही हिस्सा है, तो शायद वहां पे भी डिस्कस हो तो फिर पावर उस वहां पे शिफ्ट होगा और चीजें बढ़ने लगेंगी आगे शायद।
बिल्कुल। या या आप cabinet committee for energy transition बना दीजिए जिसमें सारे ये मिनिस्ट्रीज शामिल हों।
हम्म,
हम्म, हम्म, बहुत बहुत बढ़िया अक्षय, मतलब एकदम बोलना चाहिए पावरफुल डिस्कशन एकदम, मतलब पावर जैसा मैं बोलूंगा कभी-कभी लोगों को ड्राई टॉपिक लगता है, पर मुझे लगता है हमारे सब श्रोता जो है ये चर्चा सुनकर बोलेंगे कि ये और क्यों नहीं हो रही है इस तरीके की डिस्कशन, और इतना महत्वपूर्ण है, नंबर से ही समझ में आ रहा है ना, मतलब ये बाकी किसी भी क्षेत्र से तीन चार गुना ज्यादा इम्पोर्टेंट और ज्यादा डिफिकल्ट भी है। अ, इसके कोई आसान स-, वा-, आ, जवाब नहीं है इतना। अ, हमने शायद जितनी डिस्कस भी किया उसमें सवाल और निकल के आ रहे हैं, अ, जवाब उतने नहीं है, तो इसमें चर्चा बहुत ज्यादा होने की जरूरत है और हम उतनी नहीं कर रहे हैं बेसिकली। तो उम्मीद है ये डिस्कशन सुनकर और जगहों पर इसकी पुलियाबाज़ी होगी और लोग सोचेंगे इस टॉपिक के बारे में और ज्यादा। तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने जबरदस्त डिस्कशन आज इस टॉपिक पर हमारी तो बहुत आंखें खोली।
नहीं, बड़ी बड़ी मेहरबानी, क्योंकि मुझे ये भी अच्छा लगा कि ये आ, आप समझ सकते हैं क्यों पहली बार मुझे हिंदी में power sector के बारे में इतना बोलने को मिला और बहुत अच्छा लगा।
हम्म।
और और हालांकि काफी अंग्रेजी की इस्तेमाल करनी पड़ी, लेकिन तब भी मेरे मुझे मुझे बहुत अच्छा लगा।
हाँ
नहीं, बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमारे श्रोता बताएं हमको आपको कैसी लगी आज की चर्चा, अपने comments, notes, social media platform, YouTube, Twitter, email, हमारे सारे पते हैं आपके पास, तो बताइए आप, आप किस टाइप की पावर चाहते हैं और आप इस क्षेत्र में किस तरीके की डिस्कशन करेंगे।
बड़ी मेहरबानी आप।
धन्यवाद।
थैंक यू.